आपका पाँच रुपए का कॉइन गिर गया है।
ओए जिउंदा रह मेरा पुत्र।
की कर रहे हैं?
क्या हुआ पाजी? तमाशा देख रहा था, आप तमाचा क्यों मार रहे हो?
भाभी जी, भाभी जी।
अरे विशाल जी आप? लेकिन वो तो घर पर नहीं है, वो चेन्नई गए हुए हैं।
मालूम है, तभी तो मैं आया हूं। भाभी जी, घुमा फिराकर बात करने की मेरी आदत नहीं है, इसलिए मैं सीधा पॉइंट पे आता हूं। जिस दिन से मैंने आपको देखा है, उस दिन से लेकर आज तक मैं एक रात, एक दिन भी चैन से नहीं सो पाया हूं। उठते जागते सिर्फ एक ही सपना देखता हूं कि आपके साथ, आपकी गोरी बाहों में सिर्फ एक रात, सिर्फ एक रात बिताने का मुझे मौका मिल जाए।
विशाल जी क्या बकवास कर रहे हैं आप? मेरे साथ इस तरह की बात करने की आपकी हिम्मत कैसे हुई?
<laughs> नहीं नहीं भाभी जी, ये काम मैं फ्री में नहीं करना चाहता हूं, इसके लिए मैं कीमत देने को तैयार हूं।
आपका दिमाग ठिकाने पे है? कहीं आप पागल तो नहीं हो गए? अपने दोस्त की बीवी के साथ इस तरह से बात करने में आपको शर्म नहीं आती?
शर्म तो बहुत आती है, इसलिए छह महीना दिन रात मेहनत करके मैंने ये ये एक लाख रुपया जमा किया है। ये एक लाख रुपए लेकर आप मेरा सपना पूरा कर दीजिए प्लीज।
विशाल जी, आपके दिमाग में इतनी गंदगी होगी मैंने कभी सोचा भी नहीं था। और आपको क्या लगता है कि एक लाख रुपए के लिए मैं?
हाँ, एक एक लाख रुपए कम है, हाँ, ये लो दो लाख। दो लाख रुपए भाभी जी, दो लाख रुपया बहुत होता है। मैंने एक बार किताब में पढ़ा था, एक साथ इतने सारे पैसे मिलने से, ऐसा एक काम करने से कोई बुराई नहीं है। ये हरी हरी नोट, ये दो लाख का बंडल, भाभी जी ये बहुत सारे पैसे हैं, इससे आप बहुत सारे अपने सपने पूरे कर सकते हो। आप नई साड़ी, नई ज्वेलरी, वॉशिंग मशीन, मोबाइल, ये सब खरीद सकते हो। ये करारी करारी नोट लेकर आप मेरी बेकरारी दूर कर सकते हो। प्लीज ले लीजिए, छू कर देखिए, ये असली नोट है। ले लीजिए भाभी जी, ले लीजिए। मुझे पता है आप बहुत समझदार हैं, मेरा सपना पूरा करोगी ना?
इतनी सुबह सुबह आप किसको फोन कर रहे हैं sir?
My sweetheart, my dolly Wally, my wife.
Hello
Sweetheart, मैं बोल रहा हूं।
जी बोलिए, कैसे हैं आप?
डार्लिंग, इतनी घबराई हुई क्यों हो तुम?
नहीं नहीं, वैसी कोई बात नहीं है। आ, आ, आप कब आ रहे हैं?
This is business tour यार, दो तीन दिन लग जाएंगे। सुनो, मैंने विशाल के हाथ से कंपनी के दो लाख रुपए भिजवाए थे, संभाल के रखना, बॉस को वापस करने हैं।
क्या वो, वो पैसे आपकी कंपनी के थे?
तो तुम क्या समझी हमारे हैं? Okay bye.
Oh my God.
हरामजादे को सुबह सुबह फोन करने की क्या जरूरत थी?
ऐसा एक कमीना दोस्त सौ कमीने दुश्मनों से भी ज्यादा खतरनाक होता है। हमारी कहानी भी कुछ ऐसे ही कमीने दोस्तों की है, जिनमें पहले हैं पी के लेले, यानी पदम कुमार लेले। अपनी बेमानी से इन्होंने मुंबई में तीन मकान बनाए हैं, एक में खुद रहते हैं और दो किराए पर। घर में खूबसूरत बीवी, लेकिन इनकी गंदी नजरें दूसरी औरतों पर हमेशा।
अरे जानकी सुनो। जी। हाँ?
भाग। अच्छे से देखता हूँ।
और मेरी लाइफ में उसकी वाइफ,
हो मेरी लाइफ में उसकी वाइफ,
मेरी लाइफ में उसकी वाइफ।
मेरी लाइफ में उसकी वाइफ।
दूसरे हैं कुछ भी सिंह, जो चलाते हैं किराने की दुकान, लेकिन इनकी नजरें आने जाने वाली हर औरतों पर रहती हैं। इनकी हरकतें इतनी कमीनी कि आप सोच भी नहीं सकते।
भाई साहब जरा कोहिनूर के चार पैकेट देना।
हाँ भाभी जी, आपके पति नहीं आए? ऐसी चीजें लेने तो आपके पति आंदे हैं ना?
नहीं, वो शहर से बाहर गए हैं ना, इसलिए मुझे आना पड़ा। प्लीज जरा जल्दी देना।
ओहो, हाँ ये लो जी भाभी जी। पति करते बाहर और चार चार पैकेट कर दे अंदर, कुछ तो गड़बड़ है। ओ भाभी जी, ਤੁਹਾਡਾ पांच का सिक्का गिर गया बैग से, चक लो।
हाँ Thank you भाई साहब।
वाह, मान गए गुरु।
ओ पुत्तर इधर आ, तुझे मुंबई आए सिर्फ दो दिन होए ने, तू ये ट्रिक सीख ले, बड़े काम दी ट्रिक हैगी भाई।
हम्म।
थिएटर विच जूली ते मर्डर जैसी फिल्में देखने दी कोई जरूरत नहीं, पांच रुपए विच लाइव टेलीकास्ट। वैसे तू हाले तक कबड्डी खेडी कि नहीं?
नहीं पाजी, अभी तक तो मैदान भी नहीं देखा।
ओ पुत्तर तू फिक्र ना कर, साडे नाल रहेगा तो इस खेल दा बहुत बड़ा खिलाड़ी बना दांगा मैं। चल उन काम विच लग जा, चल हट।
हाँ। अ, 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 आ, आ,
ओ, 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 अंदर करूं। ओए, ओ, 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 बहुत मोटा हो गया यार, डिक्की थोड़ी अंदर कर ले, कर ले, थोड़ा कम खाए कर।
अ, भाभी जी, आपका पांच रुपए का कॉइन गिर गया है।
ओ जिउंदा रह मेरा पुत्र।
की कर रहे हैं?
क्या हुआ पाजी? तमाशा देख रहा था, आप तमाचा क्यों मार रहे हो?
ये रहे तीसरे बासु घोष, चालू इतने के उड़ा दे किसी के भी होश। बीवी की कमाई खाते हैं और अपनी नौकरानी फ्लोरा के साथ क्या करते हैं खुद ही देख लीजिए।
बेरोजगार पति ने अपनी पत्नी के तानों से तंग आकर उसको जलाकर काटकर उसकी हत्या कर दी। बीवी के शक से परेशान और नौकरी ना मिलने से बौखलाए पति के द्वारा अपनी पत्नी की हत्या। बाप रे बाप, ये सब हो क्या रहा है? लगता है दुनिया के सब बेरोजगार पति अपनी पत्नी को मारने का प्लान ही बना रहे हैं।
बासु, दुनिया की छोड़ो और ये बताओ कि तुम्हें मुझसे कोई शिकायत है?
अब नहीं नहीं डार्लिंग, क्या बात करती हो?
क्या मैंने कभी तुम पे शक किया या नौकरी ना ढूंढने का ताना दिया?
नहीं नहीं डार्लिंग, कभी नहीं।
तो फिर तुम अखबार में ऐसी खबरें क्यों पढ़ते हो? अखबार में और भी अच्छी अच्छी खबरें छपती हैं, उसे पढ़ा करो।
सॉरी डार्लिंग, वो क्या है ना कि मैं भी बेरोजगार हूँ, इसीलिए इन्हीं खबरों पर मेरी नजर जाती है। अब बट तुम्हारी कसम, अब से कभी नहीं पढ़ूंगा। हाँ,
ठीक है, अच्छा मैं ऑफिस जा रही हूँ, अगर तुम्हें पैसों की जरूरत हो तो बाहर वहाँ ड्रेसिंग टेबल पर रखें। हम्म, bye.
thank you darling, bye.
चली गई। इसी तरह इसे डराते रहे बासु, तेरी लाइफ हो जाएगी धासु। हाय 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 मेरी जान, आजा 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 आजा, दरवाजा बंद कर देता हूँ। चल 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 चल, जल्दी जल्दी जल्दी।
ओह! <laughs> क्या कर रहे हो बासु? जरा संभाल के, मैं बहुत नाजुक हूँ।
अरे तुझे संभाल के नहीं, बिस्तर पे डाल के प्यार करूंगा।
आउच! <laughs> अच्छा जी, मैं चलती हूँ।
अरे इतनी जल्दी क्या है?
घर का सारा काम तुम ही कर लेना।
डार्लिंग ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों काम तुम ही कर लो?
नहीं, नहीं हो सकता। जितनी पगार मिलती है उसमें मैं एक ही काम कर सकती हूँ। या तो तुम्हारे घर का काम करूँ या तो बिस्तर का।
तो एक काम करो, तुम बिस्तर का काम करो, घर का काम मैं ही कर लेता हूँ।
Okay sweetheart, bye.
Bye. अरे फ्लोरी की बच्ची सारे घर का काम मुझसे कराती है।
और ये रहे चौथे गौरव शाह, जो बैचलर हैं और एस टी डी बूथ चलाते हैं।
क्या बात कर रहा है यार, ऐसे कैसे हो गया?
ये लड़कियों की सेक्सी बातें सुनने के नए तरीके अपनाते हैं और हर लड़की को पटाने की कोशिश में लगे रहते हैं।
बैंड स्टैंड के पत्थरों पे जब तुम मुझे लिटाते हो तो मेरी पीठ में बहुत दर्द होने लगता है।
ओए आए
नेक्स्ट टाइम हम लोग बैंड स्टैंड के पत्थरों पे नहीं जाएंगे। तुम मुझे वहां ऐसे प्यार करते हो कि मेरी पीठ में दर्द होने लगता है।
हैं ओए आए ओ हाँ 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 ओ वाह ओए होए
ठीक है डार्लिंग, नेक्स्ट टाइम हम लोग पीछे वाली लॉज पर चलेंगे, वहाँ गद्दे पर तुम्हें प्यार करूंगा। कितना मजा आया था ना जब पिछली बार गद्दे पे प्यार किया था, कितना उछलता था ना गद्दा, नहीं?
हाँ, बहुत मजा आया था।
वैसा ही मजा नेक्स्ट टाइम तुम्हें फिर दूंगा डार्लिंग, मुझे बैंगलोर से वापस आने दो।
हाँ ठीक है, ओके बाय।
ओके ठीक है।
कितना हुआ?
एक सौ सात रुपया।
हंड्रेड रुपीज ही है मेरे पास। सात रुपए मैं कल आके आपको दे दूंगी।
चलेगा चलेगा, सिर्फ सात रुपए की तो बात है, कल दे दीजिएगा।
ठीक है, thank you.
Bye, thank you. आए
क्या बात है गुरु, दूसरों की रोमांटिक बातें सुनने का आइडिया तेरा कमाल का है यार। आइटम देखी नहीं, सात रुपए छोड़ दिए।
सात रुपए छोड़े हैं ताकि ये मेरा साथ ना छोड़े। आज मुस्कुराकर thank you बोलकर गई है, कल क्या पता I love you बोल दे। बॉयफ्रेंड है बेंगलोर में और ये अकेली मुंबई में, शिकार हो सकता है यार।
कितना हुआ?
पचास रुपए पच्चीस पैसे।
पचास रुपए हैं, पच्चीस पैसे बाद में दूंगा, चलेगा?
क्यों, बाप की दुकान समझ रखी है जो पच्चीस पैसा नहीं है। चल जा छुट्टा लेकर आ।
अरे लाता हूँ लाता हूँ।
अबे जा जा जल्दी, कहां से चले आते हैं।
कमाल है यार गौरव, उसके सात रुपए छोड़ दिए, इसके पच्चीस पैसे नहीं छोड़े यार।
हाँ।
और ये रहे आखिरी दोस्त आकाश, जो उन कमीनों की तरह नहीं है। इस तस्वीर में जो लड़की है वो इनकी पहली वाइफ the people, जो अब इस दुनिया में नहीं है, और आकाश को मजबूरन दूसरी शादी करनी पड़ी। इनका नाम है शीतल। आइए अब हम देखते हैं इन पांच दोस्तों के कारनामे।
सुनिए, जरा ब्लाउज की डोरी बांध दीजिए ना प्लीज, मुझसे बांधे नहीं जा रही।
हम्म,
आकाश वो,
ओ हाँ, घूमो। शीतल, मैं ऑफिस जा रहा हूं।
ओहो, नाश्ता तो करते जाओ।
मैं ऑफिस कैंटीन में कर लूंगा,
आकाश, मुझे कुछ शॉपिंग करने भी जाना था।
तुम अकेले चले जाओ, मेरे पास टाइम नहीं है। और चाबी किसी दोस्त के यहाँ रख देना। हम बाय। हाय बासु।
अरे आकाश, इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रहा है यार?
कुछ नहीं यार, आज ऑफिस में ज्यादा काम है तो जल्दी जा रहा हूँ।
अच्छा, शाम को कितने बजे तक आएगा? जल्दी आता है तो थोड़ा पीते हैं।
नहीं यार आज तो नहीं, फिर कभी बैठते हैं, ऑफिस में काफी काम है। चल मैं चलता हूँ, तू जॉगिंग कर। bye.
Okay bye. ये ऑफिस में और हीरोइन घर पे, वो भी अकेली। हाय भाभी।
Hi Basu, how are you? Come in.
वो आकाश घर में है?
नहीं, वो अभी भी ऑफिस के लिए गए हैं, शाम को काफी देर से आएंगे।
उससे एक बहुत जरूरी काम था, चलो बाद में देख लेता हूँ। भाभी, बुरा ना माने तो एक बात कहूँ?
हाँ हाँ बोलो ना, इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है?
भाभी, ऐसी साड़ी मेरी बीवी के पास भी है, लेकिन वो जब साड़ी पहनती है ना तो ऐसा लगता है किसी कौवे ने रुमाल ओढ़ लिया है। और आप जब पहनती है ना तो एकदम माल, अब मेरा मतलब है कि कम माल, कमाल, किसी राजमहल की मालकिन लगती हैं आप। कसम से भाभी, आप जैसी खूबसूरत औरत तो मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी।
जाइए ना, जब भी देखो आप मेरी झूठी तारीफ करते रहते हो।
अब झूठी तारीफ नहीं भाभी, सच्चाई है, एकदम सच्चाई। अगर आपकी पांच परसेंट खूबसूरती भी मेरी बीवी में होती ना तो मैं उसकी जम के तारीफ करता, प्यार करता और दो तीन साल तक घर से बाहर ही नहीं निकलता मैं। हाँ।
<laughs> पूरी कॉलोनी मेरी तारीफ करती है, सिवाय आकाश के। पता नहीं मैं उन्हें क्यों अच्छी नहीं लगती।
वैसे भाभी कहना तो नहीं चाहिए, पर एक पुरानी कहावत है, अब वो बंदर क्या जाने चिकन बर्गर का स्वाद। अब वो आकाश को तो मालूम ही नहीं ना कि खूबसूरती क्या चीज होती है। ऊपर वाले का भी कमाल है भाभी, डायबिटीज के मरीज को रसगुल्ले का डब्बा दे दिया।
हाँ?
अब मेरा मतलब है इतनी अच्छी वाइफ दे दी। अब हाँ। <laughs>
ये लो साहब, आपका आ गया शांति नगर कॉलोनी।
एक एक मिनट रुक जरा, पहले मुझे कंफर्म करने दे यही शांति नगर है या नहीं। मुझे मालूम है ये रिक्शे वाले बहुत चालू होते हैं, रिक्शे से ज्यादा आदमी को घुमाते हैं।
अरे वाले शाम को बीच में मिलते हैं।
ए, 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 इधर इधर इधर
एक मिनट। ए, ये किसको बोला रे तू?
ये नहीं नहीं भाई साहब, मेरा मेरा मतलब था कि
अरे भाई गया भाड़ में, पहले ये बताइए किसको बोला रे तू?
नहीं नहीं देखिए नाराज मत होइए भाई साहब। सर ये मैं पता
अरे पता गया तेल लेने, पहले ये बताइए किसको बोला रे तू?
नहीं आपको ही आ, आपको ही बोला था, आपको ही बोला था, गलती हो गई, माफ कर दीजिए, ये पता बता दीजिए।
अरे भैया बम्बे में आके तू रुआब से पता पूछता है? हाँ?
ये
चल निकल जा तेली गली से इधर, चल निकल।
यहां पता पूछो तो तमाचा मिलता है क्या? अभी जरा संभल के पूछना पड़ेगा। ये, ये नहीं ये नहीं ये नहीं ये नहीं भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, मैंने भाई साहब कहा है, मैंने ए नहीं कहा।
क्या ये क्या बात है?
नहीं मुझे मुझे ये पूछना था कि ये शांतिनगर कॉलोनी कहाँ है?
<laughs>
भाई साहब मैंने जोक नहीं मारा, मैंने पूछा कि शांतिनगर कॉलोनी कहाँ है।
शांति नगर में खड़ा होके शांति नगर का पता पूछ रहा है। <laughs>
<laughs> ये शांतिनगर कैसे हो सकता है यार, यहाँ तो बहुत अशांति है। चल भाई कंफर्म हो गया, ये शांतिनगर कॉलोनी है, तू जा इधर से।
क्या बात कर रहे हैं साहब, पैसे?
पैसे? अबे कैसे पैसे? अभी तो तेरे को पचास का नोट दिया ना जब तूने मुझे बताया कि शांतिनगर कॉलोनी है।
क्या साहब क्या झूठ बोल रहे हैं, कब दिए पैसे?
ए, मैं झूठ बोल रहा हूँ कि अपने जेब में चेक कर, अगर उसमें पचास का नोट निकला तो वो मेरा है।
अरे साहब सुबह से शाम तक रिक्शा चलाता हूँ तो जेब में पचास का नोट तो रहेगा ही ना।
हाँ, उसी पचास में से अपने पैसे काट और बाकी के मुझे वापस कर ला।
क्या बात कर रहे हैं साहब?
क्या समझ में नहीं आ रही मेरी बात? अभी पुलिस को बुलाऊं क्या तब समझ में आएगा?
ठीक है साहब, जाता हूँ, आपको याद रखूंगा। लेकिन एक बात है सर, आप भी मुझे याद रखेंगे।
जा, मुझे याद रखना। <laughs> लोग खामोखा बोलते हैं कि शहर के रिक्शे वाले बड़े सियाने होते हैं। अरे मैं तो इन सियानों का भी बाप निकला। <laughs> अभी सलमान भाई को फोन करता हूँ। हाँ, मेरा मोबाइल कहाँ? मेरा मोबाइल लगता है रिक्शे में छूट गया। रिक रिक, वो तो गया। Phone phone.
Hello,
ए रिक्शा वाला, मेरा मोबाइल तेरे रिक्शे में छूट गया है। तू जहां भी है अपने रिक्शा को पलटा और वापस वहीं आ जहां मुझे छोड़ा था।
एड़ा समझा है क्या?
क्या मतलब?
इसी मोबाइल के लिए तो हमने अपना पचास रुपया छोड़ा।
दे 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 देखिए भाई साहब, मेरा मोबाइल वापस कर दीजिए, मैं आपको पचास की जगह सौ रुपए दे दूंगा यार।
देख अभी आ तो मैं नहीं सकता हूँ, तेरे को यहीं से एक फ्री की एडवाइस देता हूँ, तू एक नया मोबाइल ले ले।
क्या? देखिए भाई साहब, hello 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 hello, काट दिया यार। मेरा मेरा बैग, मेरा बैग कहां गया? ए मेरा बैग कहां गया? यही रखा था। ए, ए भाई साहब, मेरा बैग कौन ले गया? यही रखा था यार।
क्या बैग वहां रखा था?
हाँ।
हाँ, तो समझो गुल हो गया।
म, म, मतलब?
भाई साहब ये अशांति नगर कॉलोनी है, यहाँ पे हर चीज गुल हो जाती है।
शांति नगर? ये ये शांति नगर कॉलोनी नहीं है?
नहीं, ये अशांति नगर है।
फिर ये ये एड्रेस बताएंगे भाई कहाँ है?
Five zero two. यार मुझे नहीं मालूम, चल दो रुपए दे।
हाँ ले।
दो रुपए मांगे हैं, छुट्टे दे।
मेरे पास छुट्टे नहीं है भाई साहब, कहीं से करा के ले आओ ना यार।
अबे तेरे लिए दुकान छोड़ के बाहर जाऊंगा? एक काम करता हूं, इसके बदले तेरे को कुछ और देता हूं।
देखो यार, कोई भी चीज ऐसी देना जो मेरे काम आ सके।
रुक, ले रख ले।
ये क्या है?
अरे ये छोटी छोटी बड़े बड़े तूफानों से रक्षा करेंगी। जा ऐश कर, जा जा।
अजीब शहर है यार, मांगो कुछ मिलता कुछ है। चल तूफानों को देखते हैं।
अरे शीतल, <laughs> कैसे आना हुआ?
मैं घर की चाबियां देने आई थी, मैं जरा बाहर जा रही हूँ। आकाश आए तो उन्हें दे देना प्लीज।
आज तो हम लोग भी बाहर जा रहे हैं, मेरी बहन की बेटी की सगाई है। <laughs>
आ, आ, कमर। हम्म, हम्म, विद्या।
हाँ। <laughs> Okay then bye.
Okay, have fun.
Thank you. हाँ। तुम अभी तक तैयार नहीं हुए? यहाँ बैठे बैठे दूसरों की बीवियों को घूर रहे हो।
मैं उसे कहां घूर रहा था, मैं तो समाचार पत्र पढ़ रहा था।
अच्छा, ये पंखा तुम्हें हवा देने के लिए है या किसी और को?
ये ये पंखा तुम्हारी तरह पुराना हो गया, खुद ब खुद घूम जाता है। अब प, प, पंखे की बात कर रहा हूं, तुम तो माधुरी दीक्षित।
क्या?
<laughs>
जल्दी से तैयार हो जाओ, चलना है। ये कभी नहीं सुधरेंगे।
एक ये मेरी बीवी है, बासी दाल की तरह। भगवान करे किसी ट्रक के नीचे आके मर जाए तो मुंबा देवी के यहाँ चार चार नारियल चढ़ाऊंगा। मरती क्यों नहीं है ये?
शीशी कहाँ गायब हो गई?
ओ भाई साहब, ये लो लिस्ट और फटाफट सामान पैक कर दो।
भाई साहब मैं ना आपको एक बात दसना चाहता हूँ।
क्या?
देखो माइंड मत करना, ऐसा होता है कभी कभी होता है, नाराज ना होना तुसी।
हम्म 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 हम्म
जब आप बाहर गए हो ना तो तुम्हारी बीवी इस दुकान से ना चार पैकेट कॉन्डोम से ले गई सी जी।
हम्म। <laughs> इतनी सी बात बोलने के लिए इतना लंबा खींच दिया यार। मेरी बीवी कमाल की है, मेरा कहना बहुत मानती है। अब देखो, जब मैं जा रहा था ना तो मैंने उसको बोला था कि आजकल एड्स बहुत फैली हुई है, इसलिए कॉन्डोम इस्तेमाल करना। अब देखो यार, एक पैकेट की बजाय चार चार पैकेट ले गई है।
हाँ?
बड़ी नटखट है हमारी बीवी।
कौन है? है?
पाजी, पाजी माल आ रहा है माल, वो भी एकदम कमाल।
हाँ हाँ किधर है? भाभी जी नमस्ते जी।
नमस्ते कुछ भी सिंह जी।
बोलिए जी क्या दूं मैं आपको? आपके लिए तो पूरी दुकान फ्री है जी।
आज मैं कुछ लेने नहीं बल्कि ये आ, चाबियां देने आई थी। अगर आकाश आए तो उन्हें दे दीजिएगा प्लीज।
भाभी जी दरअसल ना मेरे फ्रेंड का ना एक्सीडेंट हो गया है, तो मैं दुकान बंद करके अभी वहीं जा रहा हूँ, तो मैं चाबियां क्या करूँगा जी?
ओह कोई बात नहीं, मैं गौरव जी के हाथ में देती हूँ।
जी ज़रूर जी,
ठीक है, बाय।
बाय जी। ओ भाभी जी आपका ना पाँच रुपए का कॉइन गिर गया है, उठा लो जी।
हाँ आ, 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 ये मेरा नहीं है, किसी और का होगा।
हाँ?
यूं कीजिए, आप ही रख लीजिए।
बाजी, ये पांच रुपए वाली ट्रिक है ना, बहुत पुरानी हो गई है। कोई नई ट्रिक सोचो ना, काम में मजा ही नहीं आता।
ओ चुप कर खोते दे पुत्र, चल जाके सिक्का उठा जा। भाभी बड़ी इंटेलिजेंट है यार।
अरे क्या बोल रहा है यार, क्या बात है। <laughs> अरे ओ हाय भाभी।
हाय गौरव।
भाभी फोन करना है?
नहीं नहीं, मैं जरा बाहर जा रही हूँ तो ये चाबी देने आई थी।
हम्म।
हाँ,
ओ आ
कहाँ फंस गई? <laughs> आकाश आए तो उन्हें दे देना प्लीज। हाँ ओके, सी you, bye.
ठीक है भाभी, okay भाभी, बाय भाभी।
कौन है यार ये नई आइटम? इसे पहले तो कभी नहीं देखा।
यार मेरा दोस्त है ना आकाश, उसकी वाइफ है ये।
क्या बात कर रहा है, उसने फिर शादी कर ली?
हाँ, इसी हीरोइन से शादी हुई है।
सेकंड शादी में भी ऐसा माल? गौरव इसको एक बार ट्राई करना यार।
पता नहीं क्यों यार, ये उस टाइप की औरत नहीं है।
क्या बात कर रहा है यार, एक दिन मौका देखकर उसे पकड़ लेना कसम से। अगर कुछ नहीं बोली समझ ले तेरा काम हो गया।
और अगर चलाई तो?
तो तू भी चिल्लाना, बोलना भाभी जी डर गई, भाभी जी डर गई, मैं तो मजाक कर रहा था, मैं तो आपको डरा रहा था।
आइडिया अच्छा है, ट्राई करना चाहिए।
क्या बात है आकाश, नौ बज रहे हैं, घर नहीं चलोगे क्या?
नहीं यार तू चल, मैं आ जाऊंगा।
सब ठीक तो है ना?
कुमार, आज मैं अपनी फर्स्ट वाइफ से पहली बार मिला था। बस कुछ देर उन यादों के साथ अकेले बिताना चाहता हूं। तू चल, मैं आ जाऊंगा।
नो प्रॉब्लम यार, लेकिन अब तुम ज्यादा परेशान नहीं होना, ठीक है? Take care.
Madam, what happened? अरे आई, आराम से, अब संभल के। हाँ, शराब P. Madam, madam you okay? Madam you okay? अरे यार ये तो कुछ बोल ही नहीं रही है। देखता हूं गाड़ी में कुछ अता पता मिल जाए। यहां तो कुछ भी नहीं है।
Oh my God, कौन हो तुम और मेरे बेडरूम में क्या कर रहे हो? चोर, चोर होगे तुम। अंकल, अंकल जल्दी आओ।
एक्सक्यूज मी, ये तुम्हारा नहीं मेरा बेडरूम है।
क्या? तो फिर मैं यहाँ कैसे?
तुमने कल रात नशे की हालत में अपनी गाड़ी मेरे कंपाउंड की वॉल में ठोक दी। वो तो अच्छा हुआ कि तुम सही जगह पहुंच गई, वरना किसी मुसीबत में फंस सकती थी।
नहीं, I am I am really very sorry, please.
It's okay, my name is Akash.
Hi, I am Deepal. Actually कल रात मैं एक पार्टी में गई थी, वहां पे किसी ने कोक के साथ शराब पिला दी। मैंने कभी पी नहीं थी ना, तो अजीब सा होने लगा। I am sorry, मेरी वजह से आपको बहुत तकलीफ उठानी पड़ी।
नहीं नहीं, कोई तकलीफ नहीं। चाय पियेंगे आप?
नो thanks, uncle घर पे बहुत परेशान होंगे। I have to leave now.
Okay.
अरे मेरे कपड़े, मेरे कपड़े कैसे चेंज किए?
मैंने
व्हाट? तुमने, मतलब तुमने मुझे टोटल, हाँ?
I am sorry Deepal. देखो, मैंने तुम्हारे कपड़े जरूर चेंज किए थे, लेकिन उस वक्त मैंने अपनी आंखें बंद कर ली थी। मुझे मालूम है कि एक लड़की की इज्जत क्या होती है। देखो, तुम भीगी हुई थी, बीमार पड़ सकती थी और नशे की हालत में थी, इसलिए मजबूरन मुझे तुम्हारे कपड़े चेंज करने पड़े। लेकिन तुमको छूते वक्त मेरे दिल में कोई गलत ख्याल नहीं आया। Just believe me.
तुम मुझे घर छोड़ दोगे प्लीज?
हम्म।
कहां चली गई ये लड़की, परेशान कर दिया इसने। कुछ समझ में नहीं आ रहा कहां गई होगी।
अंकल,
the people मेरी बेटी, कहां थी तुम रात भर? मैं कितना परेशान था। और तुम्हारा मोबाइल कहां है, काम क्यों नहीं कर रहा है?
वो मेरा मोबाइल खो गया था और आ, लेट हो गई थी मैं पार्टी से, इसलिए नीता के घर पे रुक गई। Uncle, meet Neeta's brother Akash.
Neeta, Akash,
Akash, meet my uncle.
Hi Akash.
Hi.
Neeta से तो मेरी मुलाकात कई बार हो चुकी है, पर तुमसे पहली बार मिल रहा हूं।
हाँ जी।
आकाश, अंकल ने मुझे बचपन से लेकर आज तक पाल पोस कर बड़ा किया है, क्योंकि जब मैं पाँच साल की थी तब मेरे मम्मी डैडी एक कार एक्सीडेंट में मारे गए और तब से लेके आज तक यही मेरे माँ और बाप दोनों हैं।
हाँ
the people बेटी, छोड़ो ना, तुम कहां इन पुरानी बातों को लेकर बैठ गई हो। अच्छा आकाश, ये बताओ अब तुम्हारे फादर की तबीयत कैसी है?
हाँ,
कुछ भी बोलो बोलो।
he he is fine.
अब कहां है?
वो वो जॉगिंग जॉगिंग करने गए हैं।
व्हाट? पंद्रह दिन पहले हार्ट अटैक आया और वो जॉगिंग कर रहे हैं?
कि, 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 क्या हार्ट अटैक? वो जॉगिंग थेरेपी एक नई थेरेपी है अंकल।
हार्ट अटैक में जॉगिंग? इस नई थेरेपी के बारे में पहले कभी कुछ सुना नहीं यार।
मैं भी कहां जानता था अंकल, एक नई थेरेपी है जॉगिंग थेरेपी, और पापा पे ही एक्सपेरिमेंट हो रहा है। अच्छा आ, मैं चलता हूं अंकल, उनको हॉस्पिटल भी लेके जाना है। Okay uncle bye.
हम्म
Uncle, मैं एक मिनट में आकाश को छोड़ के आती हूँ।
हाँ?
आकाश, आकाश सुनो, आज शाम को क्या कर रहे हो?
शाम को एक मीटिंग है।
मीटिंग? तो फिर ठीक है, अभी वो सब मीटिंग सब कैंसिल कर दो, क्योंकि आज शाम को तुम्हारे साथ मेरी मीटिंग है।
क्यों?
शाम को ठीक आठ बजे जुहू के कॉफी शॉप में पहुंच जाना।
Okay Bye.
bye.
आजा साले, जल्दी से आजा, नाटक कैसा करूंगा देखना मेरी एक्टिंग। दो लाख रुपया तो लेके जाऊंगा मैं।
अरे पीके,
अरे मेरे दोस्त तू कहाँ चला गया था? मैं कब से तेरा इंतजार कर रहा हूँ।
लेकिन तू रो क्यों रहा है?
बहुत तकलीफ में हूँ। वो जो मेरी साली का बेटा ना आठ साल का, वो बीमार है, उसके इलाज के लिए दो लाख रुपए चाहिए। अगर कल का कल ऑपरेशन नहीं हुआ तो वो
पीके पीके रोना बंद कर, रोना बंद कर पीके।
मैं बहुत प्यार करता हूँ उसको, बहुत प्यार करता हूँ। भगवान उसको बचा ले। उसकी जगह मेरी जिंदगी चाहिए तो ले ले, तेरी जिंदगी चाहिए तो ले ले, पड़ोसियों की जिंदगी चाहिए तो ले ले, लेकिन उसको बचा ले। देखा।
ठीक है पीके, तू रोना बंद कर, मैं अभी दो लाख रुपए का कहीं से भी इंतजाम करता हूं। तेरी तकलीफ मेरी तकलीफ है। हाँ
thank you, thank you दोस्त, thank you.
तू रोना बंद कर।
गिन ले, पूरे दो लाख रुपए हैं। इमरजेंसी में पैसे दे रहा हूँ, सिर्फ दस टका ब्याज लूंगा।
ठीक है, thank you.
Thank you अपने बाप को बोलना। पहले इन कागजात पर साइन कर। और सुन, इस बार तेरा कॉटेज गिरवी रख रहा हूँ। अगर टाइम पर पैसा नहीं दिया ना तो कॉटेज के अंदर घुस कर कब्जा कर लूंगा। पेन निकाल, साइन कर। लोकरिया जल्दी टकले, बाप मरा पैसा ले रहा है।
देखो the people, मुझे अब तक समझ में नहीं आ रहा है कि तुमने मुझे यहां क्यों बुलाया है। तुम्हें जो कुछ कहना है जल्दी कहो, क्योंकि मुझे कहीं जाना है।
मैंने तो सुना था कि जब लड़की बुलाती है तो लड़का बहुत खुश हो जाता है, उसके पास बहुत टाइम रहता है। लड़की घर जाने की जिद करती है और लड़का जाना ही नहीं चाहता। लेकिन तुम में ऐसी कोई क्वालिटीज नहीं है।
तुमने बिल्कुल ठीक समझा है, मैं बहुत ही बोरिंग किस्म का आदमी हूं। अब तुम्हें कुछ कहना है तो कहो, वरना मैं चलता हूं।
एक मिनट, मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूंगी और अगर तुमने सच सच बताया तो हो सकता है कि तुम यहां से जल्दी चले जाओ, या तो फिर तुम यहां से जाना ही ना चाहो।
ओके।
तुम्हारी शादी हो चुकी है?
नो।
कल रात से पहले तुमने कभी किसी लड़की के कपड़े उतारे?
कल रात से पहले कभी ऐसा मौका ही नहीं मिला।
Are you virgin?
I guess so.
तो क्या जिंदगी भर वर्जिन रहने का इरादा है?
मैंने ऐसा तो नहीं कहा।
वैसे मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है?
बहुत बुरा ख्याल है।
आ,
जानना चाहती हो तुम्हारे बारे में क्या बुरा ख्याल है? तुम्हें बाहों में भरकर प्यार करने का ख्याल है।
सच?
हाँ।
फैंटास्टिक! तुम्हारे और मेरे ख्यालात कितने मिलते हैं। <laughs>
तो चलें?
चलो।
अरे बासु, तू क्या बात है यार, इतना परेशान क्यों नजर आ रहा है? बता ना, क्या हुआ?
अरे तुझे तो मालूम है ना मैं बेरोजगार हूँ। तेरी भाभी नौकरी करके हमारा घर चलाती है।
हाँ तो?
कुछ नहीं यार, उसके ताने सुन सुन के थक गया था मैं। हाँ, आज गुस्से में आके मैंने भी कुछ कह दिया। राशन पानी लेके चढ़ गई यार मेरे पे। बहुत झगड़ा हुआ, बहुत झगड़ा हुआ। घर से निकल जाने के लिए कह दिया यार उसने मुझे। घर भी तो उसके बाप ने दहेज में दिया था ना।
क्या बात कर रहा है यार बासु, भाभी ऐसा करेगी कभी सोचा भी नहीं था।
हाँ यार, शाम तक अगर गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो घर चला जाऊंगा। अब तू अगर इजाजत दे तो शाम तक यहीं किसी कोने में पड़ा रहता हूँ।
क्या बात कर रहा है यार, तेरा अपना घर है, जब तक जी चाहे रहे। ये ले घर की चाबी। हाँ मैं चलता हूँ।
खाने का कुछ इंतजाम होगा?
हाँ सब कुछ फ्रिज में पड़ा है। ठीक है।
बियर? नहीं, वो क्या है ना, बहुत टेंशन है यार।
सब कुछ फ्रिज में पड़ा है, तू एंजॉय कर, मैं शाम को मिलता हूँ।
Thanks यार।
शट अप मैन, चल।
यस, जल्दी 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 जल्दी।
यहाँ क्यों लेके आए हो आज?
अरे मेरी जान, मेरी बीवी की छुट्टी है ना आज, लेकिन मैं इस काम से एक दिन भी छुट्टी नहीं ले सकता।
हम्म? ओ
लॉज के पैसे नहीं ना मेरे पास, इसलिए दोस्त के घर पे ही मौज करेंगे।
हाँ,
ठंडी बियर पियोगी?
पूछ क्यों रहे हो, निकालो ना।
अरे नशा करके मजा करने का मजा ही कुछ और है। आ, चलो मेरी जान।
Hey. <laughs> Ooh. <laughs> Come on. <laughs> Hey. Woo. Hey. Hey.
प्लीज सिंह साहब ऐसा मत कीजिए, मुझे एक हफ्ते का टाइम और दीजिए, मैं सारी किश्तें भर दूंगा।
Mister Gaurav, I am sorry, छह महीने से आपने इसकी किश्त नहीं दी है, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। प्लीज गाड़ी उठाइए।
यार अरे
क्या बात है गौरव, क्या हो रहा है यहाँ?
ये लोग फाइनेंस कंपनी से हैं, मेरी गाड़ी उठा के लेके जा रहे हैं। पिछले छः महीने से किश्तें नहीं भर पाया हूँ, बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपया बाकी है।
एक मिनट, गाड़ी को कोई हाथ नहीं लगाएगा, आपकी पेमेंट मैं करता हूँ, आप आइए मेरे साथ।
Thank you Akash.
अरे इसमें thanks की क्या बात है यार, एक दोस्त ही दोस्त के काम आता है। हाँ आप आइए मेरे साथ।
Thanks यार।
ओए की गल कर रहा है? आकाश ने तेरी कार दी इंस्टॉलमेंट्स भर दी।
हाँ हाँ
बड़ा बेवकूफ है आकाश। ओए
ओ जी, आप भी जरा आकाश से कुछ सीख लो। तुम लोगों की कितनी मदद करता है वो, कितना कमाता है और तुम लोगों की मदद भी करता है। आप तो मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आते हो। पूरा दिन दुकान विच क्या करते रहते हो, मेरी तो समझ से बाहर है। सारे पैसे जाते कहाँ हैं?
मैं जानता हूँ भाभी जी सारे पैसे जाते कहाँ हैं।
ओ तो चुप कर, मैंने दुकान के लिए जो लोन लिया सी ओदी इंस्टॉलमेंट्स भी तो भर रहा हूँ।
ओ तेरी
तू मजाक कर रही है, सीरियस हो जाएगी यार।
पता।
आज तो मैं डैम सीरियस हूँ।
हम्म
कब तक रो रो के घर चलाती रहूंगी? पिछले पंद्रह दिन से हम लोगों का फ्रिज खराब है। अगर आज आपने नया फ्रिज नहीं लाया ना तो आपको भी घर में आने की कोई जरूरत नहीं है।
हम्म हम्म
ओ तरमिंदर मतलब परमिंदर, एक गिलास दूध दा लिया, जा जा,
सुबह शाम दूध दूध करते रहते हो, एक गाय ले आओ ना।
तू है ना।
ओए
जा बेटा, आज के आज बीस हजार का फ्रिज लाएगा कहां से?
ओए पुत्र, तुम लोगों ने आकाश को बहुत निचोड़िया, तो आज दो चार बूंद मैं भी निचोड़ लांगा। फ्रिज तो इस घर में जरूर आएगा, तू देख।
अरे कुछ भी, इतना उदास क्यों है यार?
ओए ओए, मैं तेरे पास ना एक काम ना लाया हूं, देख तू मना ना करी यार, अपने यार का दिल ना तोड़ी यार।
अम्मा यार बोल, क्या हुआ?
मैं बहुत परेशान हूँ, तेरी जो परजाई है ना उसने मेरा जीना हराम कर दिया यार। देख बात यह है कि कि उसके मायके से ना काफ़ी गेस्ट लोग आए हुए ने, वो मेरे पीछे पड़ गई है कि मुझे नया म्यूजिक सिस्टम ला के दो। देख सिर्फ दो दिन की गल हैगी, अगर तू मुझे अपना म्यूजिक सिस्टम दे देना तो मैं पैंतीस चालीस हजार के खर्चे से बच जाऊंगा। देख तू मना ना करी यार, तू मेरा भरा है।
अरे अरे इतनी सी बात है यार, ये तेरा अपना म्यूजिक सिस्टम है, लेके जा इसको,
हाँ मुझे पता था कि तू यारों दा यार हैगा। I love you.
लेके जा।
Thank you, शुक्रिया। बड़ा बेवकूफ है आकाश।
बोलिए साहब, इसका क्या करना है?
पाजी ये ना एकदम नया ब्रांड है, मैंने कल ही खरीदा था। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे इसके बदले ना एक नया फ्रिज दे दें, और आपको जो कुछ भी समझ में आए थोड़ा बहुत कैश भी दे देना जी।
हम्म
ठीक है जी, इसके बदले में हम आपको पांच हजार कैश दे देते हैं और आपके घर पर फ्रिज भेज देते हैं।
और जी बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
मान गए यार, पैसा भी अंदर और फ्रिज भी।
ओह
यार तूने तो उसका म्यूजिक सिस्टम बेच दिया है, उसने अपना म्यूजिक सिस्टम वापस मांगा तो?
तो क्या वो मुझसे मांगता रहेगा और मैं सुनता रहूंगा, और क्या हो सकता भाई?
हाँ हाँ मान गए यार, तू तो बड़ा वो है
क्या हुए?
गुरु। हाँ हम्म।
जल्दी कर दो भाई साहब।
The people बेटी,
हाँ अंकल
इधर आओ, यहां बैठो, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है।
जी कहिए।
बेटी, सिंघानिया एंड कंपनीज के मालिक मिस्टर अशोक सिंघानिया का बेटा है मनीष।
हाँ
मैंने तुम्हारी शादी तय कर दी है उसके साथ। अशोक ने तुम्हें एक पार्टी में देखा था, उनकी तरफ से हाँ है।
अंकल, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? शादी की बात करने से पहले कम से कम मुझसे तो पूछ लिया होता।
बेटा, इसमें पूछने की क्या बात है? बचपन से लेकर आज तक मैंने तुम्हारी परवरिश की है, तो कम से कम इतना हक तो मुझे है कि मैं तुम्हारी जिंदगी का फैसला कर सकूं।
लेकिन अंकल, मैं अब कोई बच्ची नहीं रही और अपनी जिंदगी का फैसला करने का पूरा हक है मुझे। मैं आकाश से प्यार करती हूँ और शादी भी उसी से करूंगी।
देखो the people, अगर तुम्हें मेरा यह फैसला मंजूर नहीं तो आज तुम्हें एक और फैसला करना पड़ेगा।
क्या?
आज तुम्हें या तो इस अंकल की बात माननी पड़ेगी या आकाश को चुनना होगा।
तो फिर मेरा फैसला ये है कि मैं आकाश को ही चुनूंगी। आकाश,
अरे the people, तुम इस वक्त?
क्यों, क्या मैं तुमसे रात में मिलने नहीं आ सकती?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, पर सब ठीक ठाक?
आकाश, चाचा जी मेरी शादी जबरदस्ती कराना चाहते हैं, इसीलिए मैं हमेशा के लिए अपना घर छोड़कर तुम्हारे पास आई हूँ। कोई प्रॉब्लम?
No problem.
फिर मैंने डिसाइड कर लिया है, कल सुबह ही मैं तुमसे शादी कर लूंगी। Any problem?
एक प्रॉब्लम है, तुम गहने और कैश तो लाई हो ना?
वो क्या? आ, आकाश,
<laughs> Just joking. शादी कहाँ करनी है, मंदिर में या कोर्ट में?
मंदिर में।
आप लोग एक दूसरे को माला पहनाइए। अब आप इनके गले में मंगलसूत्र पहनाइए।
अब आप सिंदूर लगाइए। आज से आप दोनों पति पत्नी बन गए।
हेलो,
आकाश भाई साहब, भाई साहब मैं दिया बोल रही हूँ।
हाँ जी।
The people terrace से गिर गई है, हम उसे लेकर मातोश्री हॉस्पिटल जा रहे हैं, जल्दी पहुंच जाइए,
What? Oh no, मैं वहां पहुंचता हूं।
जल्दी कीजिए प्लीज।
दिया,
आकाश, the people,
the people, doctor साहब, how she?
She is in a very critical condition. दिमाग पर चोट लगी है, इमीडिएट ऑपरेशन करना पड़ेगा।
तो डॉक्टर साहब कीजिए ना प्लीज।
इनको आई सी यू में लेकर जाओ।
चलो जल्दी।
सुनिए, जब तक आप दस लाख रुपए डिपॉजिट नहीं करवा देते तब तक हम ऑपरेशन शुरू नहीं कर सकते।
आप ऑपरेशन की तैयारी शुरू कीजिए, मैं पैसे लेकर आता हूं।
ऑलराइट।
देख भाई, जो पैसे मैंने तुमसे लिए थे उसे मैंने दस दस दिन पहले अपनी साली के बच्चे के इलाज के लिए खर्च कर दिए हैं। तू तो अच्छी तरह से जानता है कि जो किराया आता है उसी से मेरे इस घर का गुजारा चलता है। मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता, मैं शर्मिंदा हूं। वेड़ा बनावला रे वेड़ा बनावला वेड़ा बनावला।
यार मैं तो पहले से बहुत परेशान हूँ यार। वो जो कम अक्ल वाली औरत है ना, तेरी परजाई, उसने ना रात को दरवाज़ा खुला छोड़ दिया। एक चोर आया और तेरा म्यूजिक सिस्टम चोरी करके ले गया। मेरे तो समझ में नहीं आ रहा यार कि तुझे पैसे कैसे वापस दूं। तू तो जानता है ना यार कि यह कार चलता है दुकान के भरोसे और दुकान चलती है बैंक के भरोसे। वो बैंक को लोन की इंस्टॉलमेंट्स देनी पड़ती है ना यार। मेरी तो इतनी बुरी हालत है कि इस वक्त मैं तेरी हजार पाँच सौ रुपये की मदद भी नहीं कर सकता। मैं की करा?
कोई बात नहीं, ठीक है।
और मुझे माफ कर दे। बेवकूफ कहीं का, मुझ पर भरोसा करदा पिया सी। मैं ठंडा दूध पीला फ्रिज में से।
अरे आकाश, अरे सुनो, आकाश आ रहा है। अभी अभी पीके का फोन आया था कि आकाश उसके घर पे पैसे मांगने गया था, जरूर यहाँ भी पैसे मांगने आया होगा। अब तुम एक काम करो, उसे बोल दो कि मैं घर पे नहीं हूँ, आठ दस दिन के बाद आऊंगा, ठीक है? जाओ। हाँ
गौरव, मुझे पैसों की जरूरत है।
मेरी पोजीशन तो तुम जानते हो आकाश, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए अपनी ये दुकान बेच दूंगा। मेरी मुसीबत में तुमने मेरा साथ दिया था, वो बात मैं कैसे भूल सकता हूँ? मैं कल ही किसी स्टेट एजेंट से बात कर लेता हूँ।
पैसों की जरूरत मुझे आज है गौरव, कल नहीं। तुम्हें अपनी दुकान बेचने की कोई जरूरत नहीं, मैं इंतजाम कहीं और से कर लूंगा।
<laughs> देखा क्या उल्लू बनाया मुझे, क्या पागल कुत्ते ने काटा है जो उसके लिए अपनी दुकान बेच दूं?
साहब जी, काफी रात हो गई है, घर नहीं जाएंगे? ऑफिस बंद करना है।
बैग भी चला गया, किससे पूछूं कहां जाऊं, क्या हो गया मेरे को? एक, एक, नहीं नहीं, डरिए मत, डरिए मत, मैं आदमी हूं। मैडम मैडम मैं बहुत परेशान हूं, बहुत हैरान हूं। ये शहर बड़ा अजीब शहर है। मेरा बैग भी चला गया, इसके लिए मुझे एक थप्पड़ भी खाना पड़ा, लेकिन किसी ने नहीं बताया
अच्छा,
क्या नहीं बताया?
कि मुझे कहां जाना है।
कहाँ जाना है?
एक मिनट एक मिनट, आपको देख के लगता है कि आप मुझे जरूर बताएंगी। आप बताइए ना इसे देखकर कि मैं कहां जाऊं।
अब मुझे पता चला तुम्हें थप्पड़ क्यों पड़ा।
क्यों पड़ा?
इसलिए। इडियट, स्टूपिड, ब्लडी फूल, बाहर में जाओ।
यार ये अजीब शहर है यार, बात बात में थप्पड़ मारते हैं लोग। ऐसा मैंने क्या दिखा दिया? ओ my God, ये मैंने क्या दिखा दिया, इसलिए मुझे थप्पड़ पड़ा। हट हट हट, फेंक इसको।
वासु, नाश्ता वाश्ता अच्छा लगा ना?
हाँ यार, फ्रूट्स खा रहा था। अरे आकाश, आज तो छुट्टी है, तू आज भी ऑफिस जा रहा?
हम्म नहीं यार, ऑफिस के काम से बाहर जा रहा हूं आज।
अच्छा, कब तक लौटेगा?
आज तो थोड़ा लेट हो जाऊंगा।
हम्म,
अरे शीतल, वो मेरा सामान गाड़ी में रखवा दिया?
जी बस पांच मिनट।
हाँ यार जल्दी करो प्लीज।
चल यार, तू बिजी है तो फिर मैं भी निकलता हूँ।
रुक जा यार, चाय वाय कुछ और पी ले।
नहीं यार, you take care. हाँ, have a safe journey.
चल Okay.
हाँ क्या बात है बासु, चेहरे पर हंसी, लगता है कोई मुर्गी फंसी। हाँ
फंसी नहीं, फंसने वाली है।
कौन?
क्या है ना, कोटी एकदम सेट करके आया। आकाश के घर पे अपना मोबाइल छोड़ दिया, वो जाएगा और मैं पहुंच जाऊंगा।
हाँ?
हम्म
क्या बात करता है यार, अरे आकाश तो तेरा दोस्त है।
अरे दोस्त है इसलिए तो उसकी बीवी पर हाथ डाल रहा हूँ। कोई दुश्मन होता ना तो उसकी बीवी से दूर ही रहता।
हाँ
क्या है ना, दोस्त लोगों से माफी मांगकर मार खाकर बच सकते, पर दुश्मन दुश्मन तो छोड़ेगा ही नहीं ना, समझे?
हाँ हाँ हाँ।
मैं चलता हूँ, ऐश करो।
यार अमित, मुझे ये आदमी ठीक नहीं लगता।
अरे दोस्त है अपना, इसीलिए बिंदास बातें करता है, एकदम आमने सामने, पर दिल का बुरा नहीं है ये आदमी।
भाभी जी, भाभी जी, हाँ हाँ
आ, आ, बस जरा मेरी साड़ी ठीक कर देना प्लीज। मेरे हाथों में मेहंदी लगी हुई है, प्लीज। बासु।
हाँ, ओ साड़ी मैं करता हूँ ना।
हाँ।
हाँ
आ, आ, अरे ये क्या कर रहे हो?
खेल खेल रहा हूँ।
आ, ये कैसा खेल है?
इस खेल का नाम है एक साड़ी दो हाथ।
आ, लेकिन ये खेल खेलते कैसे हैं?
हाँ बहुत मजेदार खेल है, खेल के देखो।
हाँ?
आओ मैं दिखाता हूँ।
आ, आ, आ।
हाँ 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 हाँ।
ए बासु उठ, क्या कर रहा है?
कौन है? आकाश, तू यहाँ? वो कहाँ है?
कौन कहाँ है? सपना देख रहा था क्या?
हाँ यार, सपना ही देख रहा था।
अच्छा कौन थी सपने में बता।
तुझे नहीं बता सकता यार,
अरे क्यों नहीं बता सकता यार, बता बता कौन थी?
अब समझा कर यार, तुझे नहीं बता सकता मैं।
अच्छा चल ठीक है, ये ले अपना फोन, मेरे घर पे भूल आया था।
हाँ
हाँ मैं चलता हूं, तू सपना देख।
बच गया बेटे, नहीं तो आज तो तेरी लग जाने वाली थी। हम्म।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ हाँ, ये तो अच्छा हुआ कि मैं सपना देख रहा था, वरना वो कमीना शीतल के साथ चाचू ची। शीतल, तेरी गली के चक्कर काटते काटते कुत्ते हमारे यार बन गए, तू तो हमको मिल ना सकी, हम कुत्तों के सरदार बन गए। शीतल, मैं अब सोता हूँ, तू मेरे सपनों में आना, मैं तेरे साथ चाचू ची करूंगा।
सुनिए सुनिए,
ये पाँव है,
सर कहाँ गया?
सर यहाँ है।
ये क्या सोने का टाइम है?
सो तो अब रहा हूं, पहले तो मैं सपना देख रहा था।
सपना? कैसा सपना?
मैंने सपने में देखा कि आकाश शीतल के साथ थाईलैंड के आइलैंड में
हाँ, मतलब
हनीमून कर रहा है।
हाँ, वो क्या हनीमून मनाएगा? उसने तो अभी तक उस बेचारी के साथ सुहागरात भी नहीं की।
सुहागरात भी नहीं की,
हाँ, अभी तक उसे टच भी नहीं किया।
टच भी नहीं किया।
तुम इतने एक्साइटेड क्यों हो रहे हो?
एक्साइटेड कौन हो रहा है? मैं तो उदास हो रहा हूं।
क्यों?
बेचारी शीतल। हाँ
क्या बात कर रहा है?
हाँ,
अरे मुझे पता तो था उन दोनों में टेंशन है, पर टच नहीं किया ये नहीं पता था।
बिल्कुल ठीक कह रहा हूं, लेकिन ये बात किसी से कहना नहीं, ये बात अपने पेट में ही रखना।
हाँ
हाँ,
ओए क्या कह रहा है?
हाँ, आकाश और शीतल ने तो अब तक सुहागरात भी नहीं मनाई।
अच्छा
हाँ, लेकिन ये बात किसी को बताना मत।
हाँ हाँ बिल्कुल नहीं दसांगा, टेंशन ना लई, मेरा चांस ब्राइट हैगा।
हाँ
अच्छा, क्या ये सच है?
हाँ, अभी तक आकाश ने शीतल के साथ लूलू चूचू कुछ नहीं किया, लेकिन ये गल किसी को दसी नहीं, अपने पेट ही रखी।
हाँ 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 नहीं, हाँ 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 हाँ, क्या बात है।
हाँ।
वो मेरे दिल के इनसाइड, चाहे दिन हो या हो नाइट,
ये रॉन्ग हो या हो राइट,
ये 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 हो मेरी लाइफ में उसकी,
हो मेरी लाइफ में उसकी वाइफ,
मेरी लाइफ में उसकी वाइफ।
मुझे दे दो बुक। क्यों परेशान कर रही हो?
ओए, ये तो पंजाब दी तीखी मिर्च लग रही है।
शीतल, मुझे पढ़ना है, मुझे बुक वापस दो।
ओए थकेले, दोनों हो घर में अकेले। पीके।
कोई नहीं।
शीतल, क्यों परेशान कर रही हो?
इसकी जगह मैं होता तो मजा आता।
सो ना तुम यार, मुझे पढ़ने दो।
आहा, क्या नजारा है। बेचारी तड़प रही है, प्यार देना चाहती है और ये लेना नहीं चाहता। अरे काश मैं इसकी जगह होता। गॉड, ये, ये बासु कहाँ से आ गया? वो भाग बासु।
यार। ये लड़की तो तवे की तरह गर्म है और वो गधा रबड़ की तरह नरम। साला कुछ करता ही नहीं यार। आ, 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 शिट, हाँ, शिट। आया था लाइव टेलीकास्ट देखने, पिक्चर देखने से पहले ही अंधेरा हो गया। ओ शिट।
साले ऐसे कूद रहे थे जैसे मेरी पिटनी कबड्डी का मैदान हो। या तो बहुत लंबी लाइन लगी हुई है। कुछ भी सिंह, कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं तो कुछ भी नहीं मिलने वाला। उनमें की करा? ओ क्रेन मंगाओ, मेरी पिठ टूट गई। हरामजादे उल्लू के पाठे कहीं के।
हाँ? हाँ? बेटे बासु, तेरी तो निकल पड़ी। कूद जा, कूद जा पानी में, जल्दी शर्ट उतार, निकल जा। अरे जल्दी जल्दी जल्दी।
मजा आ रहा है ना?
Sorry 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 sorry. हाँ हाँ? साली मुझे पानी भिगाकर इतनी मेहनत कराकर प्यासा ही छोड़ के चली जा रही है।
मजा आ गया ना। देखता हूँ कैसे नहाती है। चुपके से देखूँ। अच्छी अच्छी देखूंगा पूरा। आ रही है पूरा देखता हूँ। आए पैंट पहन ली।
शीतल,
मर गया।
हाय आकाश।
हाय। किसी का फोन आया था?
हाँ, ऑफिस से किसी गिरीश का फोन आया था।
ठीक है।
चाय बनाऊं?
नहीं यार,
नाश्ता तैयार करूं?
नहीं यार, बहुत थका हुआ हूँ, बस नहा धो के थोड़ा आराम करूंगा।
ओके।
मौसम से इतनी बदबू, आ, कोई भी मर जाए। चल भाग यार, दिन खराब हो गया। आ, आ, भाग। ये कौन?
ये भी ना बिना बताए पता नहीं कहां कहां चले जाते हैं।
हाँ मेरी बीवी इधर ही आ रही है, छुप ले ले ले। आ, आ, आ,
हाय दिया भाभी।
हाय, पीके यही है ना?
नहीं भाभी, वो यहाँ तो नहीं है, आप अंदर आइए ना।
नहीं नहीं, अभी नहीं आ सकती, मुझे शॉपिंग के लिए इनके साथ बाहर जाना था, पता नहीं कहां चले गए। कोई बात नहीं, मैं बासु के यहाँ देख लेती हूँ।
ओके बाय।
ठीक है, बाय।
शीतल, वो मेरे डॉक्यूमेंट्स कहाँ रखे?
जी आप, मुझे नहीं पता, मैंने तो नहीं रखा। अच्छा लिसन, मुझे शॉपिंग करने जाना है, थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगी।
हाँ अच्छा, एक काम करो, दरवाज़ा बाहर से बंद कर लेना, मैं कुछ देर आराम करने जा रहा हूँ।
ओके ठीक है।
आ, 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 सब घूम रहा है, मेरा सर घूम रहा है। आएगा मेलो रे मेलो, आएगा आएगा। हाँ, डोक्याला लागली कळा, डोक्याला लागली आयला। आ, आ, आ। इसे कहते हैं जब किस्मत हो आंडू तो क्या करेगा पांडू।
हो तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ ता ना ना।
ओए कुछ भी।
ओए आकाश तू सत्ती सवेरे की होया, सब ठीक ते हैगा ना?
हाँ यार, मैं दो दिन के लिए दिल्ली जा रहा हूँ, तो तू जरा घर का ख्याल रखना।
हाँ।
हाँ
ओए तू फिक्र ना कर आकाश, तू बेफिक्र होकर दिल्ली जा, तू टेंशन न ले, मैं हूं ना इधर।
चल ठीक है, best of luck, bye, thanks.
Okay Akash, ओए टेक केयर। ओए केयर ते मैं करांगा तेरे घर और घर वाली दोनों दा। कुछ भी सिंह, आज मौका है अच्छा, रात नू लगा ले छक्का।
ओ नमस्ते भाभी जी।
कुछ भी जी, आप इतनी रात को?
मिलने दा मजा ते रात च ही आएगा डार्लिंग।
क्या हुआ? क्या सोच रहे हैं आप?
कुछ नहीं भाभी जी, कैसे कहूँ, कहने की हिम्मत नहीं हो रही है। एक तो रात का वक्त हैगा और आप अकेली हैं।
<laughs> तो क्या हुआ? क्या आप मुझे अपना नहीं समझते?
कैसी बातें कर रही है भाभी जी, मैं तो आपको सिर्फ अपना ही समझता हूँ जी।
जी
जी जी मे, मेरा मतलब
क्या हुआ? क्यों इतना संकोच कर रहे हैं आप?
नहीं भाभी जी, दरअसल बात यह है कि मेरे घर में ना अचानक चंडीगढ़ से बहुत सारे गेस्ट आ गए हैं।
हम्म
घर में ना पैर रखने की जगह नहीं है और बाथरूम भी पूरे भरे हुए हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज दी रात मैं यहाँ, मतलब आपके घर सो जाऊं, अगर आप इजाजत दे तो।
<laughs> इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है? आप आइए ना।
जी।
<laughs> मेरा मतलब है यूं ही खड़े हुए बाहर बातें ही करते रहेंगे या फिर सोएंगे भी? <laughs> मैं आपके लिए चद्दर वगैरह लाती हूँ, आप आराम से सो जाइए।
जरूर जी। हाँ जी।
आइए।
ओ, ओ।
<laughs> मैं आपके लिए तकिया और चद्दर लाती हूँ, तब तक आप यहाँ बैठिए।
भाभी जी एक गिलास दूध भी ले आना।
हाँ? <laughs> ओके।
वाहेगुरु दी सौ, आज तो मेरी लाइफ ही बन गई। लेकिन भाभी जी मुझे देखकर मुस्कुरा क्यों रही थी? कहीं मेरे अंदर के मर्द को देखकर ओदे अंदर का दर्द तो नहीं जाग गया? कसम से जाने मन, आज सारे दर्दों की दवा बन जाऊंगा मैं तो। हे तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ ताना ना, तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ तुनु तुनु ओ ताना ना, ओले आ दरे पला ला ली ला वाले ओ दु दु ला ले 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 ओ।
ये रहा आपका दूध और ये तकिया और चद्दर और ये घर की चाबियां।
Thank you. हैं? चाबी क्यों भाभी?
<laughs> वो दिया भाभी का फोन आया था, उनकी तबीयत अचानक खराब हो गई है, मुझे वहां जाना पड़ेगा।
हाँ ओहो
<laughs> अच्छा हुआ आप आ गए, इस तरह घर की रखवाली भी हो जाएगी। So good night, sweet dreams, see you.
काय की स्वीट ड्रीम, मैं तो पहली बॉल पे छक्का मारने आया था, लेकिन बिना बॉल खेले आउट हो गया। अब मैं दूध दा की करा, अचार डाला।
ओके बासु बाय, मैं ऑफिस जा रही हूँ, खाना हॉटकेस में रखे, टाइम पे खा लेना।
तुम कितनी अच्छी हो darling. Bye, take care, I love you. चल चल चल। अरे मेरी जान,
मुझे देखते ही पागल हो जाते हो। क्या इतनी कशिश है मेरे बदन में?
अरे एकदम चुंबक है चुंबक। अरे हाँ, लगता है मेरी बीवी आ गई, जल्दी वापस जाओ, वापस जाओ। हाँ।
सर यहां हूं।
अब क्या है?
कहां है?
कौन कहां है?
वो कहां है?
वो कौन?
बताइए ना सर, वो कहां है?
कबर्ड में।
कब, कबर्ड में? सर कबर्ड में कैसे हो सकता है?
अबे क्या कैसे हो सकता है, क्या पूछ रहा है?
सर चिल्लाइए मत, मैं तो ये पूछ रहा हूं कि ये पता कहां है
इसकी। अबे मेरे घर को क्या इंक्वायरी काउंटर समझ के रखा है? बजाने से पहले ही बजा दी।
अब ये, ये, ये क्या हो रहा है यार? ये मेरा गाल है या क्रिकेट की बॉल है जिसको देखो चौके छक्के मार रहा है?
फिर कुत्तों ने भौंकना शुरू कर दिया।
कुछ भी बोल रहा है यार तू। ये केड़ी गाय का दूध है यार, चढ़ गया मैनू यार। कुछ।
अरे यार आकाश, तू लकी है यार।
हाँ वो तो हुई।
साला दो दो शादी, साला इधर एक भी नहीं हुआ। साला सारा दिन फोन का ट्रिंग ट्रिंग सुन के पक गया यार।
You're too emotional यार।
पका हुआ आम है।
यार तू नहीं यार, सुन यार।
ए, तू चुप कर यार, चुप कर यार। तुम लोग नहीं होते तो मेरा क्या होता।
तू भी पका हुआ आम होता।
यार तू तू मैनू एक गल दस, तेरी माँ ने तेरा नाम पी के लेले क्यों रखया?
पी का मतलब है पदम, के का मतलब है कुमार और लेले का मतलब है <laughs> पी के लेले। पी के। अब इसमें मेरा क्या कसूर भाई, नाम है लेले।
आकाश, आकाश अंदर चलो, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है।
क्या प्रॉब्लम है शीतल, किस चीज की जरूरत है?
जरूरत है, मुझे तुम्हारी जरूरत है। तुम्हारे दोस्तों से ज्यादा मुझे तुम्हारी जरूरत है।
तुम अंदर चलो, मैं तुमसे बाद में आके बात करता हूँ।
क्या बात करूंगी मैं अंदर जाकर? आज तक कभी कोई बात की है तुमने मुझसे अंदर जाकर? कभी मेरी जरूरतों को समझा है? हमेशा दोस्त दोस्त और दोस्त, पूरा पूरा दिन पूरी पूरी रात तुम अपने दोस्तों के साथ बिताते हो। कभी एक पल भी मेरे साथ बिताया तुमने?
क्या चाहती हो तुम? सारा दिन तुम्हारी गोदी में सर रखकर लेटा रहूं या तुम्हें गोदी में लेकर सारा शहर घुमाऊं?
अगर तुम्हारे पास मेरे लिए वक्त नहीं था तो फिर शादी क्यों की?
दिमाग खराब हो गया था मेरा, पागल कुत्ते ने काटा था। तुम अच्छी तरह जानती हो शादी मैंने घर वालों के दबाव में आकर की थी, अपनी खुशी से नहीं। क्योंकि the people को ना तो मैं आज तक भुला पाया हूं और ना ही भुला पाऊंगा। तुम्हें इस घर में रहना है तो इसी तरह से रहना होगा।
<laughs> नमस्ते भाभी जी।
पीके जी नमस्ते।
आ, कल रात जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। कब तक आप अपनी जिंदगी और जिस्म की जरूरतों से भागती रहोगी?
मतलब?
मतलब तुम अच्छी तरह से समझती हो, आकाश के साथ रहकर तुम्हारी ये खूबसूरत जवानी रेगिस्तान की रेत की तरह सूख जाएगी।
मुझे तो लगता है मेरे अंदर ही वो बात नहीं कि मैं आकाश को अपनी तरफ आकर्षित कर सकूं।
नहीं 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 नहीं, कैसी बातें कर रही हो तुम? ये बात तुम अपने मर्द से नहीं, बाहर वाले मर्दों से पूछो कि तुम कितनी खूबसूरत हो। तुम्हारी जवानी तो महाराष्ट्र के सबसे खूबसूरत हिल स्टेशन महाबलेश्वर की तरह है।
क्या बात कर रहे हो? छोड़कर करूंगी क्या?
अपना घर लो और अलग से रहो।
अब लेकिन घर लेने के लिए पैसे चाहिए, किसी का सहारा चाहिए।
हाँ, आ, मैं दूंगा तुम्हें पैसे, मैं दूंगा तुम्हें सहारा।
हाँ सच?
हाँ,
लेकिन बदले में तुम क्या लोगे?
बदले में मैं क्या लूंगा बताऊं?
हम्म
तुम्हारा साथ।
मेरा साथ?
हाँ,
क्या सचमुच देंगे आप मेरा साथ? बताइए ना।
मरते दम तक मरनार पण तुला नहीं सोडणार।
Thank you.
<laughs>
आप कितने अच्छे हैं। बस अब आप किसी तरह दस लाख का इंतजाम कर दीजिए। हाँ क्या हुआ? कम है? दस लाख में मेरे रहने का इंतजाम नहीं होगा?
नहीं नहीं नहीं, कम नहीं है। दस लाख सुनकर मेरी ग, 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 लेकिन तुम्हारे लिए मैं इसका इंतजाम कर दूंगा।
How sweet. आप इतने अच्छे क्यों हैं?
हम्म,
आप मुझे पहले क्यों नहीं मिले?
अब मिल गया हूं ना, सर्फ की तरह रगड़ रगड़ कर इस्तेमाल करना। <laughs>
ओके, अब मैं चलती हूँ। आप बस जल्दी से दस लाख का इंतजाम कर दीजिए।
दस लाख।
बस ओके गौरव, रात को मिलते हैं।
ओके यार, बाय बाय।
चल बाय।
भाभी जी
हम्म
क्या बात है, आज आप बिना मिले चली जा रही हैं?
क्या करूं, किसी से मिलने का दिल ही नहीं करता।
मैं समझ सकता हूं भाभी, लेकिन आप कब तक ऐसे आकाश को झेलती रहेंगी? आपको कोई ना कोई सहारा चाहिए।
आप देंगे मुझे सहारा?
क्या? आइए ना अंदर, आइए ना, प्लीज प्लीज आइए ना, आइए बैठिए।
Thank you.
भाभी जी आप कुछ वो सहारा सहारा कुछ बोल रही थी बाहर?
एक आप ही तो हैं जिस पर मुझे पूरा भरोसा है।
हाँ हाँ हम्म
आप तो जानते ही हैं, आकाश ने आज तक मुझे छुआ तक नहीं है।
हाँ
मैं भी औरत हूँ, मेरे दिल में भी कुछ अरमान है, कुछ ख्वाहिशें हैं। <laughs> और मैं जानती हूँ मेरी सारी ख्वाहिशें सिर्फ आप ही पूरा कर सकते हैं।
हाँ। भाभी जी पीछे गुलमोहर लॉज है, वहां चलें?
मुझे कुछ घंटों का नहीं, पूरी जिंदगी का सहारा चाहिए।
ओह हाँ,
मैंने सोच लिया है, मैं अपना अलग से घर लूंगी ताकि हमारे प्यार के बीच किसी की रोक टोक ना रहे।
सही सोचा है शीतल, सही सोचा है। ले डालो अपना घर।
इसीलिए तो आई हूँ।
हाँ हाँ
आपकी मदद चाहिए, बस थोड़े से पैसे चाहिए।
हाँ हाँ। थोड़े क्यों, पूरे ही लो ना शीतल।
नहीं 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 नहीं, पूरे पैसों की जरूरत नहीं है, बस थोड़े से सात लाख। क्या हुआ, कम है? इतने में घर नहीं आएगा तो ठीक है, आप पूरे दस लाख।
नहीं नहीं ब, ब, बहुत है बहुत है, मैं आपको सात लाख में ही घर दिलवा दूंगा।
ठीक है, अब मैं चलूं? जल्दी कीजिएगा, मुझसे और इंतजार नहीं होता।
हाँ हाँ, मुझसे भी। आए आ बाय।
बाय।
सात लाख में अगर पांच साल भी ये तेरे साथ रही गौरव, तो तीन सौ तिरासी रुपया पर डे, तीन सौ तिरासी रुपया पर डे में ऐसी आइटम बुरी नहीं है गौरव। अब तो सात लाख का इंतजाम करना ही पड़ेगा। हाँ।
ओए, ये क्या कर रहा है तू? बेचने वाले माल को इस्तेमाल कर रहा है और परफ्यूम क्यों लगा रहा था?
वो मैं तैयार हो रहा था, शीतल भाभी के वहां सामान लेके जाना है।
हैं? ओए, मेरे माल का माल लेकर तू जाएगा?
हाँ
चल साले गल्ला संभाल, मैं उसको संभाल कर आता हूँ। और ये परफ्यूम इधर ला। एक तो मेरी दुकान का माल का का के मोटा हो गया, मेरे माल पे डोरे भी डालेगा। ले इसको वापस रख दे। और सामान कहाँ है?
उधर है।
चल।
हाँ।
बड़ा भारी सामान है, वहां तक पहुंचूंगा तो खुशबू चली जाएगी और पसीने की बास आनी शुरू हो जाएगी और भाभी मुझे देखकर भाग जाएंगी।
अब भाई ये एड्रेस बताएंगे?
ओह प्रा, एड्रेस तो मुझे मालूम है लेकिन मैं अभी नहीं बताऊंगा यार।
अभी नहीं बताओगे तो फिर कब बताओगे?
हाँ देख यार, अभी मैं वो टेंशन ही चाहेगा, मुझे जानते किसी और से पूछ लें।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये एड्रेस बता दीजिए, टेंशन दूर हो जाएगी।
हाँ तुम्हारी टेंशन तो दूर हो जाएगी, मेरी टेंशन का क्या, वो तो वहीं की वहीं रहेगी ना यार।
हाँ नहीं, लेकिन लेकिन आपकी टेंशन है क्या?
प्रा, गल ये हैगी कि डॉक्टर ने ना मुझे भारी सामान उठाने से मना किया है। मेरे ना दोनों बाजू बड़े कमजोर है, लेकिन बीवी का ऑर्डर है कि सारा सामान ना मुझे घर पहुंचाना है। अगर सामान उठाता हूँ तो दोनों बाजुओं से जाता हूँ, और अगर सामान घर तक नहीं पहुंचाता तो बीवी की खाता।
हम्म
हाँ हाँ, बहुत बहुत बड़ी टेंशन है। हाँ, एक, एक काम कीजिए ना, वो वो ऑटो ले लीजिए ना, रिक्शा।
तू दस में की करा यार। अच्छा अरे चार कदम की दूरी में मेरा घर आएगा और तू ऑटो, यार तू मुझे आइडिया ना दे यार।
हाँ ओ,
इसीलिए कह रहा भरा, तू ये सारा सामान उठा ले और मेरे घर तक छोड़ दे, मैं तुझे एड्रेस भी बता दूंगा।
हाँ,
हम्म
आ, आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं।
देख भरा, मुझे ये मालूम नहीं कि ये ब्लैक है कि ब्लैक मेल है कि ब्लैक फ्राइडे है, समझा? और एक बात बता दूं, ये जो एड्रेस है ना इतना डिफिकल्ट है कि पूरे मोहल्ले में तुझे कोई नहीं बता सकता। अब तेरी मर्जी है, मैं सामान उठा के चलता हूँ।
इतना डिफिकल्ट? अब एक मिनट एक मिनट, ठीक है लाओ।
ले लो और जल्दी उठा, जल्दी उठा लो, बनियान के ऊपर टाई लगा के घूम रहा है, जल्दी कर।
हाँ उठा रहा हूँ, हाँ उठा। अरे बाप रे कितना भारी है।
वाह गुरु वाह, पूरा दिन हाथों से पैसे उछालते हो और अपना काम दूसरों से कराते हो। मान गए उस्ताद।
आजा और जल्दी कर यार, क्या बीमार पैल की तरह किसड़ रहा है।
आ रहा हूँ,
ला सामान दे, पहुंच गए घर।
पहुंच गए?
हाँ हाँ ला दे ला दे ला ला ले।
Thank God. अगर ये घर थोड़ी दूर और होता तो मैं तो मर गया था।
हाँ अरे अभी तू बहुत जवान है, अभी नहीं मरेगा तू, उधर बैठकर आराम कर, मैं हुणे आया।
अरे होड़े कहाँ आया? मुझे ये एड्रेस बता दे, मैं जाता हूँ।
और बताता हूँ यार, मैं हुणे गया और हुणे आया, तू दो मिनट आराम कर, मैं दो मिनट आया भरा, आराम कर तू, मैं आया।
एक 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 दो एक दो। अरे अरे यार दो मिनट बोल के दो घंटे मत लगा देना भाई। कमाल है यार, ये क्या हो रहा है यार, हमाल बना दिया यार, गोली की तरह बिठा दिया। अभी जैसे भाड़े का इंतजार करो।
भाभी जी नमस्कार, आपका सामान लाया हूँ जी,
अरे आप क्यों लाए?
आपसे मिलना था जी। उस रात के बाद कुछ भी अच्छा नहीं लगता पिया, बहुत बुरा कितना आकाश ने तुहाडे नाल।
जो हुआ सो हुआ, मैंने भी सोच लिया है, अब मैं अपना घर लेकर आकाश से अलग हो जाऊंगी। बस किसी तरह आठ लाख का इंतजाम हो जाए।
ओ भाभी जी मैं दूंगा जी आपको आठ लाख। आठ लाख ही होंदे ने, बस तुसी अलग हो जाओ, छड़ दो उस आकाश नू, छड़ दो,
लेकिन आप क्यों मेरी मदद करेंगे?
ताकि बाद में आप मेरी मदद कर सके। दुनिया ऐसी चलती है ना।
पहले आप आठ लाख का इंतजाम कर दीजिए, फिर हम साथ साथ हैं।
ठीक है भाभी जी, मैं हुणे पैसों का इंतजाम करता हूँ, हुणे करता हूँ।
Thank you. मैं आपके सामान के पैसे लाती हूँ।
You are always welcome ji. Tata.
अरे आप ये क्या कर रहे हैं?
मैं वो कर रहा हूँ जो अब सारी जिंदगी करनी है भाभी जी।
लेकिन वो सब तो आठ लाख मिल जाने के बाद ही होगा।
हाँ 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 ठीक है भाभी जी, आज ते सामान ते पैसे माफ, ते एक टोकन तो दे दियो। ओए ओए दिया भाभी, भाभी जी कहाँ छुपा कहाँ छुपा?
दिया भाभी, बेड के नीचे।
ओ, ओ, ओ।
शीतल।
अरे दिया भाभी आप?
हाँ, ड्रेस चेंज करने आई हूँ। हमारे घर में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है ना, कोई जगह ही नहीं है।
ठीक है, आप बाथरूम में चेंज कर लीजिए।
अरे बाथरूम में क्यों, बेडरूम में क्यों नहीं? बेडरूम में मुझे देखने के लिए कौन बैठा है?
आप आप बाथरूम में चेंज कर लीजिए ना प्लीज।
ओहो, बाथरूम में कपड़े गीले हो जाते हैं, समझा करो। तो यही रहे, मैं अभी आई। हाँ बस दो मिनट में आती हूँ।
अरे अरे दिया भाभी सुनिए।
हम्म।
कुछ भी सिंह, आज तो तेरी किस्मत जोरों में है। आया था मल्लिका शेरावत को देखने और साथ साथ बिंदु भी दिख गई। ओए होए,
हाँ? ए, ए भाई साहब, ए भाई साहब, कहां जा रहे हो यार?
क्या हुआ? कौन हो भाई साहब?
हा? मुझे पहचानते नहीं?
हाँ?
अरे यार तुम्हारा इतना सारा बोझा उठाकर मैं यहां तक लाया, तुमने बोला घर तक सामान पहुंचा दो, वहां जाके एड्रेस बता दूंगा, अब मुझे पहचानते नहीं?
कौन सा एड्रेस भाई साहब?
ये ये वाला भैया।
ओह, कहाँ है जगह?
अरे यार तुमको मालूम है, तुमने बोला तो तुम्हें मालूम है, तुम बताओगे एड्रेस।
देखो भाई साहब, मुझे कुछ मालूम नहीं है, मेरा ना दिमाग पहले से घुमिया हुआ है। मैं अंदर गया था मल्लिका ने मिलने, तो मिलके पिंदू ते मेरा रास्ता ना रोको, जान दो मैनू।
ए, मुझे बेवकूफ समझा क्या? उल्लू का पट्टा हूं क्या, गधा हूं क्या मैं? अलीबाग से आया हूं क्या मैं?
तू मुझे घूर रहा है, तू मुझे घूर रहा है, घुमा के एक थप्पड़ मारेगा तो सारी उम्र घूमता रहेगा।
हाँ?
मेरा रास्ता ना रोक, जान दे।
ए, एक नंबर का झूठा। वहां कह रहा था कि डॉक्टर ने तुझे हाथ उठाने को मना किया है कि तेरे हाथ कमजोर है, या तू मेरे ऊपर हाथ उठाएगा?
बोला था डॉक्टर ने, लेकिन मेरे हाथ इतने भी कमजोर नहीं है कि घुमा के मारूंगा एक थप्पड़। दिमाग खराब करता है मेरा।
ये क्या हो रहा है यार? मेरे ये गाल तबला है क्या, जिसको देखो बजा के जा रहा है?
शीतल, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। सच बताऊं, तुम्हें देखने के बाद मुझे किसी और को देखने का दिल ही नहीं हुआ। हाँ।
बासु जी, आप भी मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
अच्छा। <laughs>
लेकिन मैं कभी कुछ कह ही नहीं पाई।
हाँ?
वो क्या है ना कि आप शादीशुदा हैं ना, इसलिए।
अरे वो मेरी बीवी की चिंता आप मत करिए, आप कहेंगे ना तो आज रात ही उसे टेरेस से धक्का देके मार दूंगा।
नहीं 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 नहीं, प्लीज ऐसा मत कीजिए।
<laughs> अच्छा,
आप बस मेरे लिए एक छोटा सा काम कर दीजिए।
अरे छोटा क्यों, आप बड़ा काम बोलिए ना, आपके लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूं।
<laughs> तो ठीक है, आप मेरे लिए बस पांच लाख का इंतजाम कर दीजिए प्लीज। वो क्या है ना, मैं सोच रही हूँ कि मैं अपना अच्छा सा अलग सा घर ले लूँ, जहाँ आप और मैं प्यार और शांति से रह सकें। <laughs> हाँ।
बस पांच लाख? अरे आपके लिए तो मैं दस लाख।
दस लाख?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, पांच लाख। पांच लाख का इंतजाम तो मैं कहीं ना कहीं से कर ही लूंगा।
ओके, thank you.
हाँ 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 हाँ।
क्या बात है बासु, बड़े खुश लग रहे हो, कहीं जुगाड़ हो गया क्या?
समझ लो हो गया, मैंने उसे प्रपोज कर दिया और उसने फौरन हाँ बोल दी यार।
क्या बात कर रहा है यार, बनती थी पतिव्रता और बन गई चारूलता।
हाँ। <laughs> और उसने मुझे साफ साफ कह दिया कि मुझे थोड़े पैसे की जरूरत है, अगर मैं उसके लिए पैसे का इंतजाम कर दूं तो मेरे लिए फुल टाइम ऐश का सामान बन जाएगी। थोड़ा सा कैश और फुल टाइम ऐश यार।
यार लड़कियों के मामले में तू बड़ा किस्मत वाला है।
अब क्या करे दोस्त, औरतों के मामले में हमारी किस्मत कुछ ऐसी ही है। ए तू कहीं जाने वाला था ना?
हाँ, दो दिन के लिए जरा बाहर जाने वाला हूँ।
अच्छा चल मैं निकलता हूँ।
हाँ
बाय।
यार पता नहीं क्यों मुझे ये आदमी गड़बड़ नजर आता है।
हम्म?
अमित, इससे बच के रहना यार।
अरे यार ये दोस्त है अपना, अपने को इससे कोई टेंशन नहीं है। अपने साथ ये कभी बुरा नहीं करेगा, समझे? तुम मेरी इस बात को याद रखना।
सुनिए जी, आपके जो दोस्त आए थे बासु, वो अपना मोबाइल हॉल में भूल गए हैं।
हाँ? क्या?
अच्छा, वो जब वापस आएंगे उन्हें मोबाइल दे दीजिएगा।
देखा अब किसे गाली देता है?
इसकी
जब दूसरों की बीवियों के बारे में बात कर रहे थे तब तो बड़े खुश हो रहे थे। ए चारूलता, देख अमित, ऐसे लोग किसी के सगे नहीं होते हैं।
तू ठीक कह रहा है यार।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट <laughs> एक मिनट, रुको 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 रुको।
क्या है?
अब मुझे बिल्कुल सही आदमी मिला है, क्योंकि एक हवलदार को हर एड्रेस का पता होता है, क्योंकि वो हवलदार <laughs> हर गली चौराहे पर छांव हो या धूप हो, गर्मी हो या बरसात हो, खड़ा रहता है। तो ए हवलदार, बता ये एड्रेस कहां है?
ए, तुझे हवलदार दिखता हूं मैं?
ओह सॉरी सॉरी सॉरी, आप चपरासी?
क्या बोला? अबे चपरासी बोला मुझे?
Oh sorry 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 sorry, hundred percent जमादार तो हैं ही आप। <laughs>
अबे तुझे जमादार दिखता हूं मैं, तुझे हवलदार दिखता हूं मैं, हैं? ये दो स्टार नहीं दिखते तुझे? इंस्पेक्टर हूं मैं, इंस्पेक्टर। अबे जा, नहीं तो एक और मारूंगा तुझे। तेरी।
अरे यार, मेरा गाल क्या धोबी घाट है, जिसको देखो धोखे जाता है। अब पुलिस भी तो रही है।
आपने गाड़ी और दुकान के पेपर जो हमारे पास गिरवी रखे हैं, उसके बदले में ये रहे सात लाख रुपए।
Thank you. चलो, गाड़ी और दुकान के कागजात गिरवी रखकर सात लाख तो इकट्ठा हुआ। अब तो शीतल मेरी है। हाय।
गौरव,
हाँ
गौरव सुना है तूने ये दुकान और गाड़ी गिरवी रख दी?
हाँ यार, गिरवी रखनी पड़ी।
तेरे पास कुछ पैसे आए होंगे यार, मेरे पैसे ही वापस दे दे।
यार मेरे अंकल की तबीयत खराब है, उनके इलाज के लिए सब गिरवी रखना पड़ा। बस तू थोड़े दिन और रुक जा, कहीं ना कहीं से पैसे का इंतजाम करके तेरे सारे पैसे लौटा दूंगा।
चल सारे छोड़ यार, आधे ही पैसे दे दे।
क्या दे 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 लगा रखी है, तू मेरी प्रॉब्लम नहीं समझता है। यहां पे किसी की जान का सवाल है, इसमें से मैं तुझे एक रुपया नहीं दे सकता। तू जा यार, पैसे आएंगे तो मैं खुद लाकर दूंगा ना। तू जा जा यार।
ओके।
आए शीतल डार्लिंग, इसमें से मैं कैसे दूं किसी को? ये तो तेरे लिए। मैं आया शीतल, शीतल मैं आया।
पीके,
ले ले, मेरे साथ बाहर जा रही है।
शीतल कहाँ जा रही हो तुम? बाहर जा रही है मतलब?
मतलब साफ है, ये मेरे साथ रहना चाहती है, तुम्हारे साथ नहीं।
शीतल तुम अंदर जाओ।
बाप का माना अंदर जाए, अंदर नहीं जाएगी।
क्या?
आ, आ, डुक्कर इधर कर। ये ले, ये ले। आ, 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 ओ, मैं सपना देख रहा था।
पीके, फिर से लात मारी। सपना?
आ, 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 तुझी आई मर, तुला कोडो।
अब हकीकत देख।
मारून मारून डोक्याची वाट लावली। पीके ले ले, इस चुड़ैल के होते हुए तो कुछ नहीं ले पाएगा। इससे पहले ये बुरा सपना बुरी हकीकत में बदल जाए, पैसों का इंतजाम कर और शीतल को लेकर हो जा।
भाई जगह तो ये कमाल की है पीके साहब, मुझे बहुत पसंद आई।
अगर आपको ये जगह पसंद है तो निकालिए दस लाख रुपया, आज से ये कॉटेज आपकी हुई।
लेकिन साहब मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि रातों रात आप किराएदार से ये बंगला खाली कराकर इतना सस्ता क्यों बेच रहे हैं? भाई दो साल के बाद तो ये बीस लाख रुपए का हो जाएगा।
अरे वो दो साल के बाद औरों के तो बच्चों की मां बन जाएगी, आप प्रेग्नेंट हो जाएंगे।
मैं कुछ समझा नहीं। हाँ।
सॉरी सॉरी, मेरा मतलब है कि ये जगह मैं इमरजेंसी में बेच रहा हूं। अगर आपको ये जगह पसंद है तो निकालिए दस लाख रुपया रोकड़ा।
लफड़ा सेठ, मैं बासु। लफड़ा सेठ, लफड़ा सेठ, मैं आपको बता नहीं सकता, मुझे पैसे की इतनी सख्त जरूरत है। अगर पांच लाख रुपए मुझे नहीं मिले तो मुझे सुसाइड करना पड़ेगा।
अच्छा, ऐसा क्या जरूरत है?
जिस्म की जरूरत, अब, अब, मेरा मतलब है किसी की जान बचानी है, जान।
मिलेगा पैसा, बरोबर मिलेगा, लेकिन बरोबर टाइम पे वापस करने का, एक महीने के अंदर।
बराबर।
और याद रखना, लफड़ा से दस टका ब्याज पर पैसा देता है, और टाइम पर वापस नहीं मिलने पर मैं इतना मारता है इतना मारता है कि सामने वाला दस साल तक बिस्तर पर हकता मुतता है और उसका हाथ पैर दोनों तोड़ देता है। समझा क्या?
मुझे मंजूर है, मंजूर है। मैं पैसे एकदम टाइम पर लौटा दूंगा, और अगर नहीं लौटा पाया तो मेरी बीवी लौटा देगी। वो गवर्नमेंट ऑफिस में काम जो करती है।
ठीक है बर्मन।
हाँ सेठ।
इसको पांच लाख रुपया दो और पेपर पर साइन ले लो। और एक काम करो, अपना छोकरा लोग को भेजकर इसका घर देखने को बोलो और साथ में इसका बीवी भी।
ठीक है लफड़ा सेठ। ए, चलो।
हाँ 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 हाँ।
हम्म।
हम्म, ये रहा आठ लाख रोकड़ा और आज से तेरी ये दुकान अपन के पास गिरवी। एक बात याद रखने का, चौदह टका ब्याज और पैसा ऑन टाइम। टाइम का ऊपर नीचे हुआ ना तो अपन दिन दहाड़े इधर घुस के तेरी दुकान पे कब्जा कर लेगा। मंजूर?
हाँ मंजूर है जी, मंजूर है।
ठीक है, चलो।
जी साहब।
वाह पाजी वाह, बड़े बड़े देखे थे लेकिन आपने तो सबको पीछे छोड़ दिया। सिर्फ पांच मिनट के लिए आपने पच्चीस लाख की दुकान गिरवी रख दी और मेरे पेट पे लात मार के मुझे सड़क पे बिठा दिया।
और चुप कर खोते दे पुत्र। <laughs> तुझे की पता इस चीज में कितना मजा आंदा है यार।
मेरे दादाजी कहा करते थे कि ये एक ऐसा दलदल है जिसमें बड़े बड़े हाथी डूब जाते हैं।
आठ बजे?
एग्जैक्ट आठ बजे आना। लोकल कॉल घुमाना या फिर एस टी डी लगाना। I S D भी लगा सकते हो। मैं तो इंटरनेट हूँ, जहाँ भी जाओगे एक नई साइट पाओगे।
बस बस, अब और बर्दाश्त नहीं होता। मैं ठीक आठ बजे पहुंच जाऊंगा, पूरे पैसे लेके।
अरे सुनो, ठंडे पानी से नहा के आना।
हाँ, हाँ ठीक है, बाय।
क्या साढ़े आठ बजे? ये तो बहुत लेट हो जाएगा भाभी जी। <laughs> वो क्या है ना कि मुझे नौ बजे सोने की आदत सी पड़ी हुई है।
आओ तो सही, ऐसा लेटाऊंगी कि उठने का नाम नहीं लोगे।
भाभी जी मैंने तो कितनी रात बिना सोए ये सपना देखा है कि मेरा आपके साथ सोने का सपना कब पूरा होएगा।
बस तुम आ जाओ, आज रात ऐसा सपना दिखाऊंगी कि हमेशा के लिए आंखें खुल जाएंगी।
<laughs>
कुछ भी, तुमने कभी तीन माले की मार्केट देखी है?
नहीं भाभी जी, कभी नहीं घुमा।
आज रात मैं घुमाऊंगी, जरा संभल के आना, कहीं खो ना जाओ।
ओह, आप टेंशन ना लो भाभी जी, मैं कमर में रस्सी और पैसे साथ लेके आऊंगा।
<laughs> तो ठीक है, आज शाम तुम्हारी शॉपिंग की जिम्मेदारी मेरी।
ओह thank you जी, मैं ठंडा होकर आता हूँ जी।
<laughs> क्या बात है बासु, ट्रेलर देखकर हिचकी आ गई। अभी तो पूरी Film देखना बाकी है, जान ना निकल जाए।
अरे जब ट्रेलर इतना खूबसूरत है तो पिक्चर तो एकदम टाइटैनिक होगी।
पैसों का बंदोबस्त हो गया
हाँ पूरा हो गया। हाँ।
तो ठीक है, आज रात नौ बजे का शो सिर्फ तुम्हारा।
अरे मागो,
स्टॉल से लेकर बालकनी तक जहां से भी चाहो पूरी Film देख सकते हो।
पूरी Film?
हम्म, अधूरी Film मैं दिखाती नहीं। आज रात नौ बजे।
आता हूं मैं।
ओके।
आइला साढ़े नौ बजे आई शपथ, तब तक तो मैं मर जाऊंगा।
<laughs> नहीं मरोगे पीके, मैं तुम्हें सुराही का अमृत पिला पिला कर जिंदा रखूंगी। पहले तुम अपने घर में किराएदार रखते थे, अब मैं तुम्हें अपने घर में किराएदार रखूंगी।
हाँ।
सारा का सारा घर तुम्हारा, छोटी से लेकर बड़ी कोठी तक, कहीं भी चाहो घूम सकते हो।
आ, आज मैं आधी बाटली चमन प्राश खाऊंगा, दो चमन शिलाजीत भी। काम शास्त्र के अंदर जितने भी आसन हैं मैं सबका इस्तेमाल करूंगा। <laughs>
तेरी
का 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 हाँ, कबड़ के अंदर।
हाँ
आ, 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 तो, तो, तू यहाँ कबड़ के अंदर?
हाँ, तुम यहाँ?
मेरे को तो शीतल ने बुलाया है।
मुझे भी तो शीतल ने बुलाया है।
तेरे को भी?
हाँ।
आकाश आ गया है, चल भाग, बेड के अंदर छुपते हैं।
है। ओ चलो।
आजा मेरी गोद में आजा, दूध बाद में पियेंगे, आजा। हाँ, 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 हाँ। ये क्या चीज है? देखता हूँ। आ, काटती। तू यहाँ?
तो, तुम लोग यहाँ?
हमको तो शीतल ने बुलाया है, और तेरे को?
शीतल ने बुलाया।
आकाश आ गया, भागो।
हाँ, इसको भी। आकाश आ गया। हाथ दे, हाथ दे, हाथ दे, हाथ दे, हाथ दे, हाथ दे।
हाँ हाँ चलो चलो चलो। ओए, अरे ये तो शीतल है, यही साड़ी डाल के मेरे साथ डांस कर रही थी।
आजा।
शीतल,
हट, हट। अब, अब एक काम करते हैं, तीनों साथ में इसको हाथ लगाते हैं।
हाँ हाँ।
शीतल,
कौन है? ओए, तुम तीनों टर्की यहाँ।
तुमको भी यहाँ पे शीतल ने बुलाया है।
हाँ, भाभी ने बुला।
इसका मतलब है उसे हम तीनों को बेवकूफ बनाया है।
अरे हम चारों को बनाया है।
हाँ
हाँ?
हाँ
क्यों आज ऐसी हालत होगी तुम लोगों की कि मुझसे नजर नहीं मिला पा रहे हो? अरे दोस्त नहीं, दोस्ती के नाम पर कलंक हो तुम लोग।
मला लाज वाटते।
आकाश, हम सबको कुछ कहने से पहले अपनी बीवी से पूछो, उसी ने तो हम सबको यहाँ बुलाया। हाँ
हाँ, और मैंने तो अपना कॉटेज बेचकर दस लाख रुपए दिया उसको, फिर भी उसने कुछ नहीं।
ओए, मेरा तो दही जम गया। मैंने भी तेरी बीवी नू आठ लाख दिते सी अपनी इकलौती दुकान गिरवी रखकर।
मैं भी तो गाड़ी और दुकान गिरवी राखी ने सात लाख रुपया तुम्हारी बीवी को दिया है।
हाँ, और मैंने तो बेरोजगार होते हुए भी कितनी मुश्किल से पांच लाख रुपए दिए उसे, मालूम है?
वाह, क्या दोस्त हो तुम लोग।
हाँ?
याद है जब the people का एक्सीडेंट हुआ था और मैंने तुम लोगों से पैसे मांगे थे? तुम में से किसी ने मेरी मदद नहीं की, जबकि सारी जिंदगी मैं तुम लोगों की मदद करता रहा। और आज अपने ही दोस्त की बीवी के साथ सोने के लिए लाखों का इंतजाम कर लिया।
आ, वो सब तो ठीक है, लेकिन हम सबको बेवकूफ बनाकर कहाँ गई तुम्हारी बीवी?
हाँ हाँ हाँ
तुम्हारी बीवी बहुत चालू है, मालूम है?
हाँ।
हाँ टैक्सी।
हाँ।
हाँ हाँ हंसतो है।
अरे तुम हंस क्यों रहे हो?
हंस इसलिए रहा हूं क्योंकि वो मेरी बीवी थी ही नहीं।
काय
क्या?
तुम लोगों को सबक सिखाने के लिए खेल खेला था मैंने।
आम्हाला वेडा बनवला।
हाँ, उस दिन तुम लोगों से दुखी होकर जब मैं अकेला खड़ा था,
क्या साहब, अकेले अकेले बारिश में भीग रहा है, चलता है क्या?
क्या?
<laughs> एक रात का खाली पांच हजार साहब।
मुझे नहीं जाना है, तुम जाओ यहां से, मैं बहुत परेशान हूं।
<laughs> अरे साहब, इस दुनिया में परेशान कौन नहीं है। चल, मैं तेरी परेशानी एक रात में ही दूर कर दूंगी।
अरे तुम्हें क्या मालूम मेरी क्या परेशानी है? मेरी बीवी हॉस्पिटल में जिंदगी और मौत के बीच में लड़ रही है और आज मुझे पैसों की जरूरत है, लेकिन मेरी मदद करने वाला कोई नहीं है। खैर, मैं तुम्हें ये सब क्यों बता रहा हूं, तुम जाओ यहां से प्लीज।
साहब, अगर तू बोले तो अपन तुम्हारी मदद कर सकता है।
तुम क्या मदद करोगे मेरी? तुम तो खुद मुझसे मदद मांग रही हो। हजारों कमाने वाली, मुझे लाखों की जरूरत है।
साहब, अपन के पास बहुत है, क्या बोलते हैं इंग्लिश में? हाँ, कस्टमर। अगर अपन बोले तो वो तुम्हें रातों रात लाखों रुपए दे सकता है। हाँ, लेकिन पांच टका ब्याज पर। अगर तू बोले तो अपन उससे बात कर सकता है।
एक कॉल गर्ल ने मेरी मदद की और उसी की वजह से आज मेरी the people जिंदा है। The people!
हाँ? हाँ?
ओए!
कहाँ है?
नमस्ते भाभी जी।
नमस्ते।
और तुम लोगों को सबक सिखाने के लिए मैं शीतल को अपनी बीवी बनाकर यहाँ ले आया, ताकि तुम लोग फिर कभी किसी दोस्त की बीवी पर बुरी नजर ना डालो और किसी के विश्वास का कत्ल ना करो।
अरे वो सब तो ठीक है, पर आमचे पैसे?
कैसे पैसे? क्या सबूत है तुम लोगों के पास कि तुमने शीतल को पैसे दिए थे? अरे उल्टा वो चाहे तो तुम लोगों पर दावा कर सकती है कि तुमने उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ किया। पैसे भूल जाओ, माफी मांगो, वो भी अपनी बीवियों से।
हम लोगों को माफ करना डालेंगे।
तू किसको बोल रहा? तेरी तो शादी नहीं हुई है।
ओए कादी माफी?
अरे काय की माफी?
हमें तुम लोगों की हरकतों का पता चल गया था, अब तुम लोग नहीं बचोगे। मारो!
माफी मांगता नहीं आज तेनू, मार मार के पर्दा बना देंगे तेरा मैं। ठहर जा, ठहर जा। माफी मांगता इधर आ ले, आ ले, आ ले।
आओ शीतल।
ये रहे तुम्हारे पैसे।
अरे ये पैसे हमारे नहीं तुम्हारे हैं, इन्हें तुम ही रख लो।
आकाश।
शीतल, तुमने हमारी इतनी मदद की है, हम वैसे भी तुम्हारे आभारी हैं।
हाँ।
लेकिन मैं ये पैसे नहीं रख सकती, ये पैसे मेरे नहीं हैं।
ये कुछ बुरे लोगों के पैसे हैं जो अब अच्छे हाथों में आ चुके हैं। तुम इन्हें लेकर जाओ और एक अच्छी जिंदगी शुरू करो।
शीतल, तुम्हारे अंदर एक अच्छी औरत है, एक अच्छे इंसान का दिल है। जाओ, जिंदगी के कुछ हसीन पल तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।
Thank you Akash, thank you Deepal. मैं तुम लोगों को जिंदगी में कभी नहीं भूलूंगी और मैं कोशिश करूंगी एक अच्छी जिंदगी गुजारने की।
All the best.
Thanks, bye.
Bye.
Madam अब आप दिखा दीजिए, कोई नहीं दिखा रहा है, आप तो प्लीज दिखाई दीजिए।
बदतमीज, मुझे दिखाने के लिए बोल रहे हो?
आपने मुझे थप्पड़ क्यों मारा? मैं तो एड्रेस दिखाने की बात कर रहा था। दिखाइए।
बेवकूफ, ये नवी मुंबई का एड्रेस है। अगर उंगली में नवी दबा कर रखोगे तो एड्रेस कौन बताएगा? स्टूपिड।
हाँ?
मैं हूँ हसी, मैं हूँ जवान, मेरा हुस्न है ये रवा रवा। मैं हूँ हसी, मैं हूँ जवान, मेरा हुस्न है ये रवा रवा। मुझे बाहों में ले जरा, मेरी प्यास तू बुझा, मेरी रात को सजा, मेरी प्यास तू बुझा, मेरी रात को सजा। I wanna taste your love, I wanna feel your breath.